नमस्कार साथियों, आपका ज्ञानवाणी के इस एपिसोड में बहुत बहुत स्वागत है। ज्ञानवाणी में हम कोशिश करते हैं कि आपको जो हमारे UPPCS के टॉपर्स हैं उनसे मिलाएं, ताकि आपको गाइडेंस मिले और वो गाइडेंस इस फॉर्म में हो कि जो आप एग्जामिनेशन की तैयारी कर रहे हो, जो उसकी बारीकियां हैं और जो गलतियां हैं वो आप समझ पाओ और जो आप अपनी तैयारी का जो ओरिएंटेशन है उसको सही कर पाओ, ताकि आप इस एग्जामिनेशन को जल्दी से जल्दी क्वालिफाई कर लें और सिलेक्ट हो जाएं। तो इसी कड़ी में आज हमारे साथ फरहीन जाहिद मैम आई हुई हैं। हमने इनसे बहुत रिक्वेस्ट किया, बहुत ही टाइट शेड्यूल में से इन्होंने हमारे लिए अपना कीमती समय निकाला है। मैम आपका बहुत बहुत स्वागत है।
Thank you.
और मैम की इस वीक ज्वाइनिंग है, फिर भी मैम ने study iq के लिए आप सभी के लिए आ, समय निकाला। तो साथियों, आज का जो ये प्रोग्राम है इसका मैं आपको बता देता हूँ इसको हम लोग किस तरीके से करेंगे। पहले जो मैम का एक्सपीरियंस है, मैम का स्ट्रगल है और जो इस एग्जामिनेशन को लेके मैम की लर्निंग है, मैम एक बार उसको बता देंगी, ताकि इससे ये होगा कि जो आप सभी के जो क्वेश्चंस हैं, जो बेसिक क्वेश्चंस हैं, वो इसी कन्वर्सेशन में सॉल्व हो जाएंगे। और उसके बाद फिर अलग से हम लोग प्रीलिम्स पे, मेंस पे, इंटरव्यू पे और UPPCS के बदलते हुए पैटर्न पे, प्रीलिम्स में, मेंस में जिस तरीके के क्वेश्चंस चेंज हो रहे हैं उस पर डिस्कस कर लेंगे। और एंड में आप सभी के जो भी डाउट्स हैं उन डाउट्स को ले लेंगे। तो चलिए मैम के साथ शुरुआत करते हैं। तो मैम कॉन्ग्रेचुलेशन सिलेक्शन पे। तो सबसे पहले स्टार्ट में तो ये बता दीजिए फीलिंग कैसी रहती है सिलेक्ट होते हैं, मतलब रिलीफ था या ज्यादा खुशी थी आपको सिलेक्ट हो गए फाइनली?
तो पहले तो जब लिस्ट में अपना नाम देखते हैं, स्पेशली मोस्टली होता ही है कि आपके दोस्त आपको बताते हैं कि अच्छा तुम्हारा सिलेक्शन हो गया है या फिर ऐसे, तो पहली तो फीलिंग ये आती है कि बिलीव नहीं होता है कि सडनली ऐसा है कि आप क्राउड के इस तरफ से आप दूसरी तरफ चले गए हो। तो वो एक बहुत अच्छी फीलिंग होती है, ऑब्वियसली बहुत खुशी होती है। बट then धीरे धीरे उसको सिंक इन करने में काफी टाइम लगता है कि yes now you are on that side of the, you can say you that side of the road. और तो काफी अच्छी फीलिंग आती है, काफी खुशी होती है। और सिर्फ अपने लिए खुशी नहीं होती, आपको अपनी, अपने आसपास के जो लोग हैं, आपकी फैमिली है स्पेशली, उनके लिए भी बहुत खुशी होती है, क्योंकि ये स्ट्रगल सिर्फ अपनी अकेले की स्ट्रगल नहीं होती है, आपकी पूरी फैमिली, आपके रिलेटिव्स, आपके दोस्त, वो सब इन्वॉल्व होते हैं किसी ना किसी तरह से इमोशनली।
तो काफ़ी अच्छा लगता है, काफ़ी अच्छी फीलिंग है। <laughs>
तो मैम, जैसा आपने फैमिली की बात करी, आपने स्ट्रगल की बात करी, तो जो हमारे साथ में स्टूडेंट्स बने हुए हैं, तो इस एग्जामिनेशन की इन सभी ने तैयारी तो कर दी है, बट कहीं ना कहीं बीच बीच में कॉन्फिडेंस डाउन होता रहता है। जैसे आप तो अल्टीमेटली सिलेक्ट हो गए, तो इस दौरान जब आप तैयारी करते थे, क्या आप भी इस फेज से गुजरते थे कि कहीं पे कुछ डाउट जैसा आ रहा है, कहीं पे सेल्फ डाउट हो रहा है, कहीं पे लग नहीं रहा है चीज़ें सही हैं या नहीं है?
ये तो देखिए प्रिपरेशन का एक पार्ट है, ये बहुत नेचुरल फीलिंग है कि जब भी आप किसी एग्जाम की तैयारी करते हैं या फिर लाइफ में आप कुछ भी करते हैं तो एक्चुअली आप किसी भी चीज़ के लिए एक रिस्क ले रहे हैं, तो हमेशा एक वो सेल्फ डाउट और ये वाली फीलिंग हमेशा रहती है कि पता नहीं, मतलब जिस चीज़ के लिए हमने शुरुआत की है वहाँ हम वो उस जर्नी का हमारे एंड होगा या नहीं होगा। लेकिन उसके लिए आपको सेल्फ कॉन्फिडेंस होना बहुत ज़रूरी है, मोटिवेटेड फील होना बहुत ज़रूरी है इसके लिए। तभी आप, जब आप सेल्फ मोटिवेटेड रहते हो तभी आप आगे बढ़ते हो। कभी ये भी फीलिंग आती है कि चलो एक बार एग्जाम नहीं निकल रहा है तो लगता है कि अब शायद नहीं निकलेगा, लेकिन ऐसा नहीं होता कि एक बार अगर आपका एग्जाम नहीं निकला है तो आप डिजर्विंग नहीं हो। इक्वली हम सब जो भी तैयारी कर रहा है वो हम सब इक्वली डिजर्विंग है, but it is a matter of time. कभी थोड़ा किसी को कम टाइम लगता है, थोड़ा ज़्यादा किसी को टाइम लगता है, तो एट the end जो भी लगा हुआ है, कंसिस्टेंटली जो भी लगा हुआ है, मुझे लगता है कि uh, वो एक ना एक दिन उसको सक्सेस ज़रूर मिलती है।
लगता है। तो साथियों, सबसे पहली लर्निंग तो यही है, जब आप तैयारी कर रहे हो, ये जो साइकिल है आपकी एग्जामिनेशन साइकिल है, इसमें डाउट्स आएंगे, मोटिवेशन का लेवल भी आपका ऊपर नीचे होगा, लेकिन कंसिस्टेंसी जो है आपको बरकरार रखनी है। You have to be consistent. और जैसा कि हमने देखा है कि जितने लोग कंसिस्टेंटली होके एफर्ट डालते हैं, थ्रू आउट द ईयर पढ़ाई करते हैं, अल्टीमेटली एंड में जो उनको रिवॉर्ड मिलता है वो सिलेक्शन के फॉर्म में मिल ही जाता है। तो मैम, आपने जो ये तैयारी करी थी या जो आप सिलेक्ट हुए थे, उस जर्नी को आप थोड़ा एक ब्रीफ में बता दोगे कि आपने क्या-क्या किया था, कैसे-कैसे किया था, ताकि जो हमारे स्टूडेंट्स देख रहे हैं वो पिक कर लें जहाँ जहाँ पे उनको प्रॉब्लम्स आती हैं, जो जो आते हैं। हम डिटेल में भी एक बार इस पर डिस्कस करेंगे, बट एक आपकी साइड से एक समरी टाइप की आपने ये ये चीज़ करी थी इस इस चीज़ के लिए।
पहले तो मैं स्टार्ट करूँगी अपनी ग्रेजुएशन की डिग्री जब मैंने ली थी तो 2016 में मैंने इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन इंजीनियरिंग में अपना बीटेक पास आउट किया था। अपने होम टाउन से ही यूपीटीयू का कॉलेज था, Kalicharan Nigam institute of technology. तो अपने आप में एक ये भी एक, एक जो एक डाउट आता है कि नहीं, अगर हम किसी नॉर्मल किसी हम कॉलेज से पास आउट हैं तो हम शायद ये वाली जर्नी हम सीख कर रहे हैं तो वो पता नहीं होगा या नहीं होगा। तो पहले तो ये वाला डाउट भी अपने माइंड से निकाल देना चाहिए कि अगर आप किसी बहुत बड़े कॉलेजेस से, आप आईआईटी से या फिर आप ऐसे बहुत रिनाउंड कॉलेज से अगर आप पास आउट हो तभी आप इसमें परस्यू कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि एक ये फैक्टर कंसिडर करना चाहिए। दूसरी चीज़, मैंने जॉब नहीं किया, मैंने स्टार्टिंग से ही, जब मैंने मेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हुआ उसके बाद से ही मैंने प्रिपरेशन 2017 से स्टार्ट किया था। शुरू में मैंने कुछ क्लासेस ली, लेकिन बाद में मुझे एक साल के बाद मुझे ये समझ में आया कि this preparation is all about yourself. आप जितना ज़्यादा उसको अपने हिसाब से कस्टमाइज करेंगे, क्योंकि हर किसी के हर किसी के अपने कुछ स्ट्रेंथ्स होते हैं, कुछ आपको अपना स्वॉट एनालिसिस करना पड़ेगा पहले कि कौन से आपके वीक पॉइंट्स हैं, कौन से आपके स्ट्रॉन्ग पॉइंट्स हैं, और उस पर आप कैसे ज़्यादा से ज़्यादा आप उसको कैसे कैपिटलाइज कर सकते हो अपने लिए। तो ये चीज़ इस पे काम करना चाहिए शुरू से ही, और फिर आगे हम लोग इस पे डिस्कस करेंगे स्ट्रैटेजी क्या रहनी चाहिए प्रीलिम्स, मेंस और इंटरव्यू के लिए, ये भी अभी आगे बात करेंगे इस पे भी।
तो साथियों, जो ये सेल्फ डाउट वाली चीज़ है, यदि आपने तैयारी स्टार्ट कर दी है तो मन में एक ही चीज़ होना चाहिए कि सिलेक्ट होना है। जो इफ या बट का कोई स्कोप नहीं रहना चाहिए आपके मन में। ये जो कहते हैं ना टू माइंड्स में है, लग भी रहा है नहीं भी लग रहा है, तो सबसे पहले उस डाउट को निकाल फेंकिए मन से कि मैं जा रहा हूँ इस चीज़ के लिए, मुझे सिलेक्ट होना है तो सिलेक्ट होऊंगा। और दूसरी चीज़ इस एग्जामिनेशन को लेके, जैसा कि मैम ने कहा, जो मैटर करेगा आपके सिलेक्शन में आपका पास्ट रिकॉर्ड जो भी रहा हो, चाहे वो आपके स्कूलिंग को लेके रहा हो, चाहे आपके ग्रेजुएशन को लेके रहा हो, वो इतना मैटर नहीं करता है अगर आप एग्जाम ओरिएंटेड होके पढ़ाई करते हो। कहने का ये मतलब है कि यदि आपके ग्रेजुएशन में मार्क्स कम थे या ग्रेजुएशन का कॉलेज जो है इतना नामी गिरामी नहीं था, फिर भी ये एग्जामिनेशन सभी को एक इक्वल फुटिंग पे अपॉर्चुनिटी देता है जो इस एग्जामिनेशन को सही तरीके से अप्रोच करता है। अगर आपकी अप्रोच सही है तो आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाते हैं। और दूसरा चीज, जैसा कि मैम ने कहा, एक कस्टमाइजेशन की मैम ने बात करी, तो कस्टमाइजेशन से ये समझ लीजिए कि जब आप पढ़ाई कर रहे हो तो आप में से यहाँ पे जितने लोग देख रहे होगे, आप में से काफी सारे लोगों ने ये चीज फाइंड आउट करी होगी, किसी की मेमोराइजेशन पावर बहुत स्ट्रांग रहती है, आपको फैक्ट्स फिगर्स बहुत जल्दी याद हो जाते हैं, हिस्ट्री के फैक्ट्स फिगर्स बहुत जल्दी याद हो जाते हैं, ये ईयर था, इसके बाद ये आई थी, ये क्रोनोलॉजी थी। कुछ लोग इसमें स्ट्रगल करते हैं। और यहीं पे कुछ दूसरी साइड आ जाओ तो कुछ लोगों की आंसर राइटिंग बहुत अच्छी होती है, वो बहुत अच्छा डिस्क्रिप्टिव लिख लेते हैं, लेकिन प्रीलिम्स में जो है थोड़े कमजोर होते हैं। तो ये आपको खुद एनालाइज करना पड़ेगा कि आप कहाँ पे स्ट्रांग हो, कहाँ पे वीक हो, और उसी हिसाब से जहाँ पे कमजोर हो वहां पे एक्स्ट्रा टाइम देना पड़ेगा, जो आपकी स्ट्रेंथ है उस पे आपको खेलना पड़ेगा कि यहाँ से मेरा सिलेक्शन आएगा। यदि आपकी मेमोरी स्ट्रांग है, ठीक है, मैं प्रीलिम्स के लिए जो मेरा टाइम है उसको थोड़ा कम कर सकता हूँ। अगर मेमोरी स्ट्रांग नहीं है, अगर चीज़ें रिटेन नहीं रहती हैं, तो आपको वहां पे एक्स्ट्रा एफर्ट डालना पड़ेगा।
तो मैम अब शुरुआत कर लेते हैं। तो जैसे जब आपने शुरुआत करी तो आ, क्या आपका कोई फिक्स टाइम टेबल था या फिर जस्ट ऐसे समय के साथ साथ वो बनता चला गया? कैसे था आपका रूटीन का क्या इंपॉर्टेंस है और आपका टाइम टेबल क्या था?
देखिए, जब आप प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं तो बहुत सारी चीज़ें थ्रू आउट द प्रिपरेशन वो मॉडिफाई होती हैं। शुरू में आपका टाइम टेबल हो सकता है कि आपको थोड़ा रिजिड बनाना पड़ेगा, क्योंकि आपको अपने आप को डिसिप्लिन करना बहुत ज़रूरी है। क्योंकि कभी भी आप कुछ भी करते हैं लाइफ में, सिर्फ यूपीएससी नहीं, UPPCS नहीं, आप किसी भी चीज़ के लिए आप जाते हैं तो आपको खुद को डिसिप्लिन रखना पड़ेगा। उसके लिए टाइम टेबल बहुत ज़रूरी है, क्योंकि होता क्या है कि this exam is not about a single subject, it, uh, it has, you have to study lots of subjects in this preparation. तो इसीलिए आपको थोड़ा-थोड़ा करके टाइम अपना स्लॉट्स डिवाइड करने पड़ेंगे कि अच्छा ठीक है, मैं दिन का ये वाला टाइम मैं न्यूज़पेपर को दूंगा या न्यूज़पेपर को दूंगी। फिर उसके बाद आपको अपना जो भी आप जीएस की प्रिपरेशन कर रहे हैं मेंस ओरिएंटेड, या फिर आप प्रीलिम्स के लिए फॉर that matter आप प्रिपेयर कर रहे हैं, तो आपको दिन में वो टाइम आपको डिवाइड करने पड़ेंगे। क्योंकि उसका एक फ़ायदा दूसरा भी है। उसका एक फ़ायदा ये है कि जब आप एक ही सब्जेक्ट को बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं तो वो एक पॉइंट के बाद मोनोटोनस हो जाता है। और आ, लेकिन अगर आप डाइवर्सिटी ऑफ टॉपिक्स को लेके आते हैं और टाइम डिवाइड करके करते हैं तो मुझे लगता है कि वो एक आपका इंटरेस्ट बना रहता है सब्जेक्ट में, और आपके पास शॉर्ट टर्म जो टारगेट्स होते हैं जब आप वो अचीव कर लेते हैं तो एक सेंस ऑफ अचीवमेंट एक अंदर से, तो that is also a reason for getting self motivated कि अच्छा ठीक है, मेरा ये टारगेट था तो मैंने ये एक वीक में या फिर पंद्रह दिन में मैंने उसको अचीव कर लिया है।
हम्म, चलो। तो साथियों, जैसा कि मैम ने कहा, प्रशांत, पल्लवी, आदर्श, पंकज, आई होप आप सब सुन रहे हो। तो सबसे पहली चीज़ तो ये रहती है कि जब हम कोई भी चीज़ स्टार्ट करते हैं तो हम लोग कंफर्ट में रहते हैं, एक कंफर्ट जोन रहता है हमारा कि कोई हो सकता है ग्यारह बजे या बारह बजे सो के उठता हो, अपना दिन दो बजे तीन बजे शाम आते आते शुरुआत करता हो। तो ये चीज़ देख लीजिए कि आप कोई भी काम कर रहे हो, एग्जाम दे रहे हो, तो आपको अपने कंफर्ट जोन से बाहर आना पड़ेगा। एक रूटीन होना ही होना चाहिए। इस प्रिपरेशन के दौरान जो आपका सबसे बेस्ट फ्रेंड रहेगा, आपका रूटीन रहेगा और आपका डिसिप्लिन रहेगा। आपको सेम रूटीन, एक डिसिप्लिन पैटर्न को जो है through out the year repeat करना है। आप इसको जितना बेहतर रिपीट करोगे आपका रिजल्ट उतना बेटर रहेगा। और दूसरी चीज़ जो हमने ये पाई है, जो स्टूडेंट्स रहते हैं, जैसा कि मैम बोल रही हैं, कोई एक सब्जेक्ट्स लेके उस पर बहुत ज़्यादा टाइम दे देते हैं। जैसे कि पॉलिटी उठा ली, अब दिन रात पॉलिटी ही कर रहे हैं, एक महीना पॉलिटी ही कर रहे हैं, तो उनका ये है कि मैं पॉलिटी पूरी तरीके से ख़त्म कर लूँगा, उसके बाद फिर किसी और सब्जेक्ट पे मूव करूँगा। ये स्ट्रेटेजी अगर आपके लिए पहले काम करी है, आप इसको कंटिन्यू कर सकते हो। लेकिन जैसा कि मैम ने कहा, अब इसके साथ दिक्कत ये आती है, दो दिक्कतें आती है। पहला, एक तो आप बोर हो जाओगे कुछ टाइम के बाद, जैसा मैम ने बोला। दूसरा, आप सभी ने ये देखा होगा कि जो आपने चीज़ें दो महीने या तीन महीने पहले पढ़ी थी वो चीज़ें जो है एक तरीके से वाइप आउट हो जाती हैं। तो यदि चीज़ों को जो है चंक में तोड़ के एक साथ करते रहोगे तो आप उसको बेटर रिटेन भी कर पाओगे। प्लस अगर थोड़ी बहुत डाइवर्सिफाइड फॉर्म में पढ़ाई कर रहे हो तो पढ़ने में भी मजा आएगा। जैसे कि पॉलिटी किया, अब पॉलिटी में कोई ऐसा टॉपिक आ गया जो बहुत ही स्टैटिक है, जैसे हिस्टोरिकल बैकग्राउंड ले लेते हैं, आप रिवाइज कर रहे हो या फर्स्ट टाइम पढ़ रहे हो, हो सकता है उतना इंटरेस्ट नहीं आए, उतना आउटपुट नहीं आए। तो जब आप मल्टीपल टॉपिक्स पिक करके पढ़ाई कर रहे हो तो जिस दिन बोर हो रहे हो या कम एफर्ट लग रहा है वो दूसरे सब्जेक्ट पे आप एक्स्ट्रा एफर्ट डाल सकते हो। तो मैम अब तो स्टूडेंट्स को पता चल गया एक रूटीन होना चाहिए, एक डिसिप्लिन होना चाहिए। अब एक प्रीलिम्स पे बात कर लेते हैं। तो प्रीलिम्स फोकस होके आपने कौन सी बुक्स करी थी, किस तरीके से मतलब प्रीलिम्स क्रैक किया था? क्योंकि सबसे बड़ी प्रॉब्लम तो यही रहती है कि सालों साल तक प्रीलिम्स ही नहीं निकलता है।
देखिए, जहाँ तक प्रीलिम्स की बात है तो प्रीलिम्स का एक जो नेचर है वो पिछले दो साल में तीन साल में जैसे कि हम देख रहे हैं कि थोड़ा एक आ, उसका नेचर ऑफ क्वेश्चंस जो हैं वो चेंज हो रहे हैं।
<coughs> सॉरी।
तो उसके लिए मैं चार चीज़ें रिकमेंड करूंगी। सबसे पहले तो मैं प्रीलिम्स के लिए ये रिकमेंड करूंगी कि sixty percent of the paper जो है प्रीलिम्स का, that is about static. तो जो आपका स्टैटिक जो मटेरियल है, जो भी आप फॉलो करते हैं, जो बुक्स जैसे कि जो कन्वेंशनल बुक्स हैं, जैसे कि स्पेक्ट्रम आपने हिस्ट्री के लिए पढ़ी है, या फिर लक्ष्मीकांत की बुक पढ़ी है आपने पॉलिटी के लिए, या फिर ज्योग्राफी के लिए, या किसी भी सब्जेक्ट के लिए, और बेसिक बुक्स जो एनसीईआरटीज हैं आपकी, वो तो आपको पढ़नी है। तो सबसे पहले तो वो जो स्टैटिक पोर्शन है वो आपके टिप्स पे होना चाहिए, क्योंकि करंट अफेयर करंट अफेयर किसी भी टॉपिक पे वो बहुत वाइड है और वो उस पर हम बहुत ज़्यादा कमांड होल्ड नहीं कर सकते। तो स्टैटिक is the key, जिसके थ्रू आप सबसे पहले तो आप एक लेवल पे आ जाएंगे कि अच्छा ठीक है, मुझे इतना अगर क्वालिफाई करने के लिए मुझे इतने नंबर चाहिए हैं तो मेरा स्टैटिक से इजीली हो जाएगा। तो that should be on your tip. Second जो मैं रिकमेंड करूंगी, स्पेशली जो UPPCS का प्रीलिम है उसके लिए मैं पीवाईक्यू जो एनालिसिस है that is very important. Specially चाहे तो लास्ट फिफ्टीन इयर्स के कम से कम प्रीलिम्स के जो क्वेश्चंस हैं वो वो बहुत ज़रूरी है उनको देखना और उनका एनालिसिस करना। और एनालिसिस सिर्फ ये नहीं कि जो क्वेश्चन पूछा है प्रीवियस ईयर में उसके सिर्फ जो चॉइसेस उसमें दी हुई हैं उसके सिर्फ राइट आंसर नहीं, जो उसमें उसने रॉन्ग आंसर्स भी दे रखे हैं उनके बारे में भी पढ़ना बहुत ज़रूरी है, ताकि आपको एक डिटेल्ड एक एनालिसिस इस बात का हो जाए कि आ, उनके पास उनके वोकेबलरी में क्या क्या है, तो वो का, काफ़ी इम्पोर्टेंट हो सकता है, क्योंकि कभी-कभी डायरेक्टली हो सकता है कि वो क्वेश्चन कभी दोबारा रिपीट ना हो, लेकिन उसके बेसिस पे आप कई सारे क्वेश्चंस हैं, स्पेशली ऐसे टॉपिक्स आते हैं जैसे कि साइंस के टॉपिक्स हैं, समझ में नहीं आता कि कहाँ से प्रिपेयर करें, तो इन त, इन जो ये जो टॉपिक्स हैं या फिर एंशिएंट हिस्ट्री के जो टॉपिक्स होते हैं उसके लिए प्रीलिम्स के लिए I think PYQs काफ़ी एफिशिएंट रहते हैं।
हम्म।
तीसरा आ, मैं रिकमेंड करूँगी कि आ, किसी भी आप किसी भी एक कोचिंग का जो मटेरियल है उससे जो करंट अफेयर की बुकलेट्स आती हैं, study iq का मटेरियल भी ले सकते हैं, that is very good. और उससे जो पिछले स्पेशली जो लास्ट सिक्स मंथ्स का जो करंट अफेयर है, क्योंकि यूपी का जो पेपर होता है प्रीलिम्स का, उसमें बहुत ज़्यादा वो पीछे की पुरानी इन्फॉर्मेशन नहीं होती है, तो आई थिंक सिक्स मंथ्स का जो करंट अफेयर है that is more than enough, उसको कर सकते हैं और ज़्यादा भी कर सकते हैं, एक साल का कवर अप कर सकते हैं, लेकिन सिक्स मंथ्स का तो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, तो उसके लिए कोई भी एक बुकलेट लेके उसको करंट अफेयर को कवर कर सकते हैं। और चौथी चीज़ मैं ये रिकमेंड करूँगी जो जनरली लोग स्किप कर जाते हैं कि जब आप न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो न्यूज़पेपर से, क्योंकि जो अभी जो पेपर आ रहा है, जैसे कि अभी ट्वेंटी थ्री का अगर हम पेपर देखें प्रीलिम्स का, UPPCS का, तो उसमें ऐसे लोग जिन्होंने न्यूज़पेपर को बहुत अच्छे से फॉलो किया था कि इश्यूज में क्या चल रहा है, जैसे फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन था कि आर्मी के कॉन्स्क्रिप्शन पे एक क्वेश्चन पूछा था कि जो भी न्यूज़पेपर पढ़ रहा है वो बहुत इजीली उसको क्वेश्चन को देखते ही वो उसको अटेम्प्ट कर लेगा।
हम्म। हम्म।
तो एक आपका जो ओरिएंटेशन उस तरह से कि न्यूज़ में क्या चल रहा है, तो न्यूज़पेपर को कवर अप करना प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत ज़रूरी है।
तो साथियों, आ, अगर कोई जंग लड़ने जा रहे हो तो दुश्मन के बारे में जानकारी तो होनी चाहिए, है ना। तो ये जानकारी जो है पीवाईक्यू से बेहतर आपको कोई नहीं दे सकता। अब पीवाईक्यू करने का जैसा इम्पोर्टेंस है, जैसा मैम ने कहा, एक तो आपको पता चल जाएगा कि ये जो कमीशन है कौन से एरियाज पे ज़्यादा फोकस करता है, कहाँ से क्वेश्चन पिक करता है। और पीवाईक्यू करते हुए यदि आप पीवाईक्यू को फॉलो करोगे तो जो आपका माइंडसेट है या जो आपकी सॉल्विंग करने की जो टेंडेंसी है वो कमीशन के साथ सेट हो जाएगी। पहले पीवाईक्यू कर लो ताकि पता चल जाए ये किस पैटर्न पे क्वेश्चन पूछता है, इसके क्वेश्चन पूछने का लहजा क्या है, इसका ऑप्शन सेट करने का लहजा क्या है, ये किस तरीके से ऑप्शन सेट कर रहा है, किस तरीके से क्वेश्चंस पूछ रहा है। और जो दूसरी इंपॉर्टेंट चीज़ है, जैसा कि आप सभी जब एग्जाम दोगे और यहाँ पे जितने भी एक्सपीरियंस लोग हैं जो एग्जामिनेशन दे चुके हैं, तो एक चीज़ फिगर आउट करोगे कि जो क्वालिफाइंग कट ऑफ होती है वो कुछ नंबर से मिस होती है। और यदि एनालिसिस करोगे तो एक चीज़ पाओगे पीवाईक्यू से काफी सारे क्वेश्चंस रिपीट होते हैं। अगर वो रिपीट नहीं भी होते हैं तो जैसा मैम ने कहा कि केवल सही ऑप्शन ही मत देखो, जो उसमें नीचे के तीन ऑप्शंस हैं जो रेलेवेंट नहीं है उस क्वेश्चन के लिए, लेकिन उन ऑप्शंस की भी स्टडी करो, ये ऑप्शन क्यों पूछा गया है, ये ऑप्शन क्यों डाला गया है। क्योंकि हो सकता है पहली पॉसिबिलिटी यही है कि पीवाईक्यू उठा के एज इट इज पूछ ले, जैसा हिस्ट्री में करता है, ज्योग्राफी में करता है, साइंस एंड टेक में भी काफी सारी आ जाती हैं, पॉलिटी में भी आ जाते हैं। और दूसरी चीज, जो वो ऑप्शंस दे रहा है उस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग, उसके अराउंड भी नेक्स्ट टाइम क्वेश्चन फ्रेम करके वो दे सकता है। तो पीवाईक्यू जो है आपको एक रास्ता दिखा देगा, आपको इसी रास्ते पे पढ़ना है, आपको इसी डायरेक्शन में पढ़ना है और आपको ये ये चीजें पढ़नी है। तो पीवाईक्यू लीजिए और पीवाईक्यू का जो है एक ट्रेंड एनालिसिस कीजिए, किस ट्रेंड में क्वेश्चंस पूछ रहा है, किस तरीके से क्वेश्चंस पूछ रहा है और कहाँ कहाँ पे पैटर्न्स चेंज हो रहे हैं, कहाँ कहाँ पे आपको बदलाव लाना है। तो मैम इसके बाद जो एक चीज आती है प्रीलिम्स को ही लेके, UPPSC की कुछ स्पेशल बुक्स हैं जो आपने फॉलो करी हैं, जो आप बच्चों को बताना चाहोगे अपार्ट फ्रॉम study iq जो कोर्स मटेरियल देता है, उसके अलावा जो उनको पढ़ने की ज़रूरत है, या यहाँ से क्वेश्चंस आ जाते हैं या इस बुक ने थोड़ा बेहतर बताया हुआ।
देखिए, यूपी स्पेशल के लिए प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से अगर हम बात करें तो आई थिंक अगर uh, कुछ घटना चक्र की बुक्स आती हैं उसमें पीवाईक्यू का एनालिसिस होता है और उसमें एडिशनल भी कुछ इन्फॉर्मेशन होती है जिसको आप यूज़ कर सकते हैं। तो मुझे लगता है कि उसको काफ़ी अच्छे से यूज़ कर सकते हैं, स्पेशली कुछ सब्जेक्ट्स के लिए, जैसे कि आपके ज्योग्राफी, वर्ल्ड ज्योग्राफी के लिए और साइंस और एंशिएंट एंड मेडिवल हिस्ट्री के लिए उसको काफ़ी अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं। बाकी आ, मुझे लगता है कि जो दूसरे सब्जेक्ट्स हैं जैसे कि पॉलिटी है या फिर मॉडर्न इंडियन हिस्ट्री है, तो उसमें जो कन्वेंशनल आपकी बुक्स हैं जो सभी पढ़ते हैं, पॉलिटी में लक्ष्मीकांत और स्पेक्ट्रम है, उसको मल्टीपल टाइम्स पढ़ना पड़ेगा ताकि आपको ये कॉन्फिडेंस रहना चाहिए कि अगर यहाँ से कोई क्वेश्चन आया है, पॉलिटी का अगर कोई क्वेश्चन आया है और ये मेरी लक्ष्मीकांत ने दिया हुआ है, तो वो क्वेश्चन आपका गलत नहीं होना चाहिए। तो ये फीलिंग के साथ, इस कॉन्फिडेंस के साथ आपको एग्जाम में बैठना पड़ेगा। और इसके अलावा मुझे लगता है कि किसी भी कोचिंग का मटेरियल या फिर कोई भी कोई भी पर्टिकुलर यूपी स्पेशल जो करंट अफेयर है वो कर सकते हैं, क्योंकि इस एग्ज़ाम में क्या है कि कंटेंट मार्केट में बहुत ज़्यादा अवेलेबल है।
हम क्या करते हैं, कभी कभी एक हमने बुक पढ़ ली, उसके बाद हम सोचते हैं कि यार मार्केट में तो ये भी दिख रहा है, तो अब बहुत ज़्यादा आई कैचिंग लगता है कि अरे फोमो होने लगता है कि मैंने तो ये भी नहीं पढ़ा, मैंने तो ये भी नहीं पढ़ा।
हम्म। ये भी है। हम्म।
तो हमें करना क्या होता है इसमें स्ट्रैटेजाइज करने के लिए उसको कि अपने सोर्सेस को लिमिट करके और उसको मल्टीपल टाइम्स, जैसे कि थ्रू आउट मेरे प्रिपरेशन में आ, मैंने लक्ष्मीकांत को करीब सिक्सटीन टाइम्स पढ़ा है, और अभी भी मैं ये कह सकती हूँ कि अब मैं नेक्स्ट टाइम पढ़ूंगी तो शायद मुझे कुछ नई इन्फॉर्मेशन, कुछ नया सीखने को मिलेगा।
कुछ नया मिल रहा है। हम्म।
तो वो एक उस अंडरस्टैंडिंग के साथ, और ये इस वजह से भी अगर हम एक सब्जेक्ट को बहुत लंबा, बहुत ज़्यादा देर तक खींचते हैं तो उससे फिर आ, फिर ऐसा लगता है कि हमने एक बार में सब कुछ पढ़ लिया है, बट then next time फिर हम पढ़ते हैं, फिर हमें कोई नई इन्फॉर्मेशन मिलती है।
नई इंफॉर्मेशन।
तो इसीलिए कोशिश ये करनी चाहिए कि जल्दी जल्दी और जितने मल्टीपल टाइम्स हम उस किसी भी बुक को या फिर किसी भी मटेरियल को पढ़ पाएं तो वो ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहता है।
हम्म। तो कविता, सत्येन, दीपांशु, अंकिता, तो मैम ने जो बोला है वो ये है कि अगर लाइब्रेरी में बैठे हो या कहीं पे बैठे हो, कोई दोस्त जो है कोई चमकीली किताब लेके बैठा है तो परेशान नहीं होना है। जो मटेरियल, जो कंटेंट पढ़ रहे हो आप, उसके ऊपर कॉन्फिडेंस रखना है कि यही मटेरियल है जो मल्टीपल टॉपर्स ने रिकमेंड किया है, जो आपके फैकल्टीज रिकमेंड करते हैं, जो आपके टीचर्स रिकमेंड करते हैं। एक ही किताब को जो है आपको मल्टीपल टाइम्स पढ़ना है। उससे ये होगा कि जो किताब में लिखा होगा वो आपको अच्छे से याद हो जाएगा। जब पेपर देने जाओगे तो वो किताब का जो पैराग्राफ है, वो जो किताब की हेडलाइंस है, सब हेडलाइंस है, चैप्टर है, वो आपको याद आने लगेगा। और अगर डिफरेंट मटेरियल्स के पीछे भागोगे, जो भी चमकीली चीज दिखी अगर उसको चेस करने लग जाओगे, तो होगा ये कि चीज तो एक ही लिखी होगी, फंडामेंटल राइट्स ही लिखा होगा, लेकिन पांच किताब में पांच तरह से लिखा होगा। अब पांच किताब में पांच तरीके से पढ़ोगे तो केवल और केवल कंफ्यूज होगे। जो आसान सी चीज है वो भी कंफ्यूज हो जाओगे, सिंपल से सिंपल चीज में कंफ्यूज कर लोगे। तो अपने प्रवृत्ति के हिसाब से, अपने नेचर के हिसाब से कोर्स मटेरियल पिक करो और उसको मल्टीपल टाइम्स पढ़ो। और इसी में एक चीज जो मैम ने बोली है कि अगर मैम आज भी लक्ष्मीकांत पढ़ेंगी तो भी उनको उसमें से कुछ नई नई चीजें निकल के मिलेंगी। तो इस चीज के लिए मैम एक चीज बताइए, इसी से अगला क्वेश्चन होता है कि कुछ बच्चे होते हैं, स्टूडेंट्स होते हैं, वो पढ़ते रहते हैं, एक चैप्टर पढ़ लिया, दूसरा चैप्टर पढ़ लिया, लेकिन एक जो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी हम लोग कहते हैं, कई बार पता नहीं चलता है कि मुझे समझ में आ रहा है या नहीं आ रहा। मैंने पार्लियामेंट पढ़ लिया, मल्टीपल टाइम्स पढ़ लिया, अब पार्लियामेंट पे एक बेसिक सा क्वेश्चन आ जाए कि इसमें से कौन-कौन पार्लियामेंट का हिस्सा है, अब वो वहां पे चार ऑप्शन दे दे, अब हम वहां पे कंफ्यूज हो जाएंगे, प्रेसिडेंट है कि नहीं है, लोकसभा राज्यसभा तो पता है, उसके बाद उसने कोई चौथा ऑप्शन दे दिया।
तो ये जो कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी नहीं बनती है, पढ़ते वक्त तो सब लगता है सब समझ में आ रहा है, हिस्ट्री पढ़ रहे हैं, इतिहास में सब समझ में आ रहा है, भाई मुगल का पूरा हमें समझ में आ रहा है, बट जैसे ही किताब बंद हुई नहीं समझ में रहता। तो इस चीज को, इस चैलेंज को आप कैसे डील करते थे?
देखिए, इसमें ये कंटिन्यूअस एक प्रोसेस है। जब आप पढ़ लेते हैं, एक रीडिंग आपने पढ़ ली या फिर एक रीडिंग या दो रीडिंग आपने कर ली, उसके बाद कोई भी आप अगर मॉक टेस्ट लेते हैं, मॉक टेस्ट प्रीलिम्स के लिए अगर आप उठाते हैं, तो जब आप उन क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे हैं अपनी एग्जिस्टिंग जो आपकी पुरानी नॉलेज है, जो आपने पढ़ रखा है, तो कभी तो ऐसा होगा कि आपके वो क्वेश्चंस एकदम आपको समझ में आ जाएंगे, लेकिन कभी ऐसा भी होता है कि आपने पढ़ा है लेकिन आपको समझ में नहीं आ रहा।
हम्म।
इसलिए वो हमारी जो एक्सरसाइज है, वो जो मॉक टेस्ट हम प्रैक्टिस करते हैं या फिर हम पी वाई क्यूज की ही प्रैक्टिस अगर हम करते हैं with along with that time management, कि अगर वो टू आवर्स का पेपर है तो आपको टू आवर्स लेके और अपना अपनी इंफॉर्मेशन जो एग्जिस्टिंग है उसका यूज करके आपको वो मॉक टेस्ट प्रैक्टिस करने हैं।
कैसे? तो यस मैम प्लीज।
तो उससे क्या होता है कि एक बार तो ये होता है कि जो आपने पहले इंफॉर्मेशन जो आपने गेन कर लिया, आपने पढ़ लिया है, तो वो एकदम सॉलिड हो जाएगी कि अच्छा ठीक है, मैंने ये पढ़ लिया है, मुझे अब ये आता है। दूसरी चीज़ ये होती है कि आपको कोई चीज़ नहीं समझ में आई थी तो you can again go back to your original content. कभी ये भी होता है कि हम क्या करते हैं, हम मॉक टेस्ट पढ़ते हैं और फिर हम मॉक टेस्ट के सोल्यूशंस में घूमने लगते हैं।
हम्म।
मॉक टेस्ट को हमें ऐसे लेना है जैसे that is also a source of information. वहां से अगर आपको कोई नई इंफॉर्मेशन मिल रही है, कोई नई चीज मिल रही है, तो आप अपने एग्जिस्टिंग सोर्स में उसको ऐड ऑन कर सकते हैं। लेकिन आपको उसका जब जब आप रिवाइज करते हैं कोई चीज, दोबारा घूम के जाते हैं, तो बार बार रिपीटेडली आपको आपके जो कन्वेंशनल जो सोर्सेज हैं जो आपने अपने लिए बना रखे हैं, या शॉर्ट नोट्स भी बनाते हैं लोग, तो आपको बार बार वही पढ़ने हैं, बस आपको नई इन्फॉर्मेशन उसमें इंक्लूड करनी है ताकि नेक्स्ट टाइम जब आप करेंगे तो आपको ये पता होगा कि हाँ ठीक है, ये एक नई एडिशनल इन्फॉर्मेशन मुझे इससे मिली है।
तो मैम जैसे कविता हो गए, सत्येंद्र हो गए, सूर्य हो गए, तरोमा, खुशबू, तो इन सब ने जो आपका सुना तो इन सबके मन में एक डाउट आ रहा होगा जो कि बहुत बेसिक सा डाउट आता है, ये जो मॉक्स लगाने की बात आप कर रहे हो ये कब लगाना चाहिए? जब पूरा आपने पढ़ लिया है, पॉलिटी पढ़ ली, हिस्ट्री पढ़ ली, उसके बाद या उसके दौरान भी आप लगा सकते हो? जैसे मैंने एक चैप्टर कर लिया हिस्ट्री, मैंने एंशिएंट हिस्ट्री कर ली, उसके बाद मैं लगा के देखूं मुझसे क्वेश्चन सॉल्व हो रहे हैं या नहीं हो रहे हैं, कौन सी स्ट्रेटेजी सही रहती है?
देखिए, इसमें दो तरह से पेपर्स कर सकते हैं। एक तो सेक्शनल जो पेपर्स होते हैं, तो उसमें तो आप सब्जेक्ट के साथ साथ अलोंग विद द सब्जेक्ट आपने ये दिन का एक टाइम डिसाइड कर लिया है कि हाँ ठीक है, मतलब मैंने ये ये दो दो यूनिट्स या तीन यूनिट्स मैंने ये वाला एक सेक्शन मैंने कंप्लीट कर लिया है और उसमें एक सेक्शनल टेस्ट है जो कि मैं करूँगा या मैं करूँगी। उसके अलावा आप ये भी कर सकते हैं कि अपने कन्वीनियंस के हिसाब से, क्योंकि कभी ये भी होता है कि आप ज़्यादा जब आप पढ़ते हो तो आपको लगता है कि आप ज़्यादा रिटेन कर पा रहे हो। पर्सनली अ, मैं अपने लिए अ, जो स्ट्रैटेजाइज करती थी, मैं बहुत ज़्यादा सेक्शनल टेस्ट में नहीं बिलीव करती हूँ। मुझे लगता है कि एक बार आपने पढ़ लिया है उसके बाद आप फुल लेंथ टेस्ट या फिर थ्रू आउट, मतलब ऐसे पेपर पेपर वाइज आप कर सकते हो। तो I think वो डिपेंड करता है, कैंडिडेट टू कैंडिडेट डिपेंड करता है कि आप कैसे उसको डील करते हो। सेक्शनल टेस्ट भी as a source of information लेना चाहिए, और उसमें जो कभी ये भी होता है कि उसमें कम मार्क्स आते हैं तो बहुत डीमोटिवेटिंग लगता है कि अरे मतलब मैं मैंने पढ़ लिया है फिर भी मेरे मार्क्स नहीं आ रहे हैं।
हाँ। हम्म,
तो उसको हमें ऐसे जज नहीं करना है क्योंकि वो हमारा फाइनल एग्जाम नहीं है।
हम्म।
उसको हमें मार्क्स के बेसिस पे जज नहीं करना है, उसको हमें सिर्फ as a source of information देखना है कि कोई नई चीज़ अच्छा मुझे इससे सीखने को मिली है, तो बस उसको ऐसे देखना है और उससे उससे मार्क्स के बेसिस पे उससे बिल्कुल डिमोटिवेटेड फील होने की ज़रूरत नहीं है।
तो साथियों, जब भी आप मॉक्स लगा रहे हो, चाहे आप सेक्शनल लगाओ या फुल लेंथ, मतलब जब आपका पूरा सिलेबस या वो टॉपिक कवर हो गया, हिस्ट्री में आपका कवर हो गया, उसके बाद लगाओ, तो इसमें बस एक चीज़ का नोट करो कि इसका पर्पस समझ लो, आप क्यों क्वेश्चंस लगा रहे हो। आप कंसेप्चुअल क्लैरिटी के लिए लगा रहे हो, आपने जो पढ़ा है वो आपको समझ में आया है या नहीं आया है, इसका पर्पस ये है। ये आपकी टेस्टिंग के लिए कि आपने जो कॉन्सेप्ट पढ़ा है आप उसमें क्लियर हो या नहीं हो। और दूसरी चीज़ है, सेक्शनल में ऐसा रहता है कुछ सारे सेक्शंस बराबर नहीं होते हैं, कुछ टफ होते हैं, कुछ रोट लर्निंग बेस होते हैं, कुछ में आपको कॉन्सेप्ट की ज़रूरत होती है। तो जो इनमें आपके नंबर्स आएंगे वो वेरी करेंगे, जैसा मैम कह रही हैं कोई सेक्शनल लगा लिया उसमें बहुत कम नंबर आ रहे हैं, तो उसको लेके परेशान नहीं होना है, बस देखते रहना है कि जो पीवाईक्यू से रिलेटेड है, जहां से प्रीवियस ईयर्स क्वेश्चंस आ रहे हैं, अगर वो सेक्शन उससे बिलोंग करता है, वहां पे जितनी चीज़ें पूछी गई हैं वो चीज़ें मैं सही लगा रहा हूँ, सही लगा रही हूँ, और वो चीज़ें मुझे समझ में आ रही हैं। और इसी से निकल के एक दूसरी चीज़ आती है जो आप सभी ने फेस करी होगी, जो लोग मॉक्स लगाते हो, मॉक्स लगाते लगाते ऐसा हो जाता है कि आपका जो मॉक्स का बंडल है ना, वो आपके प्राइमरी सोर्स से ज़्यादा बड़ा हो जाता है। मॉक्स के, मॉक्स का जो है ना एकदम पाइल अप हो जाता है। मॉक्स यहाँ पे मॉक्स की जितनी पेपर्स होते हैं उतनी आपकी मेन किताबें नहीं रहती। तो ये मिस्टेक आपको नहीं करनी है। आपका जो सोर्स रहेगा वो प्राइमरी सोर्स रहेगा। मॉक्स में से जो एडिशनल इंफॉर्मेशन आ रही है प्लस जो रेलिवेंट इंफॉर्मेशन आ रही है वो चीज़ आप अलग से नोट डाउन कर लीजिएगा, जैसा कि मैम ने कहा था। और नोट डाउन से एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैम निकल के आती है, वो है नोट मेकिंग। आप सभी को जो है मैम के, मैम ने जो है बहुत ही बेहतरीन, बहुत ही खूबसूरत नोट्स बनाए हैं। वो नोट्स भी आपको एक सेशन में हम लोग दिखाएंगे कि किस तरीके से मैम ने नोट्स बनाए थे। खैर अभी मैम एक नोट मेकिंग पे बात कर लेते हैं कि आप किस तरीके से अपने नोट्स बनाते थे।
देखिए, नोट्स मेकिंग का सबसे पहले एक फंडामेंटल ये है कि सबसे पहले आप आपका जो जो भी मटेरियल है, एनसीईआरटीज हैं या फिर बुक्स हैं, पहले उसकी कम से कम दो या कम से कम तीन रीडिंग मैं कहती हूँ कि वो करनी चाहिए। क्योंकि होता क्या है कि हम लोग जल्दबाजी में पहली रीडिंग में ही जब हम पहली बार किसी भी बुक को पढ़ते हैं तो हम सोचते हैं कि हम इसके नोट्स बना लेते हैं, नेक्स्ट टाइम हम इसको नोट्स से पढ़ेंगे। पहली बार रीडिंग में एक तो ये होता है कि हमें पूरी इन्फॉर्मेशन उससे मिलती नहीं है, और फिर बहुत कुछ इंपॉर्टेंट ऐसी इन्फॉर्मेशन होती है जो कि हम लिखते नहीं है, हमें समझ में नहीं आ रहा होता है कि हमें लिखना है, क्या लिखना है अपने नोट्स में।
हम्म।
तो नोट्स बनाने के लिए सबसे पहले तो आपको तीन रीडिंग कम से कम बहुत क्विक वे में तीन कम से कम रीडिंग करनी चाहिए, जिससे आपको ये पता चल जाएगा कि इस बुक में क्या, कौन से टॉपिक्स कवर्ड हैं और क्या-क्या चीज़ें हैं। उसके बाद आपको ये देखना है कि उसकी मैपिंग करनी है आपको, जो भी आपने पढ़ा है उसकी मैपिंग आपको सिलेबस प्लस आपको पीवाईक्यू से, क्योंकि नोट्स मेकिंग जब हम करते हैं तो मोस्टली नोट्स मेकिंग हम करते हैं मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से, ताकि जब हमारा मेंस का एग्जाम है तो उसमें लास्ट मिनट में हमें काफ़ी इफेक्टिवली हमारा रिविजन हो पाए। तो उसमें बहुत ज़रूरी है कि हम उसकी पीवाईक्यू से कि जो क्वेश्चंस पूछ रहे हैं, नोट मेकिंग ऐसी होनी चाहिए कि लास्ट मिनट पे आपका जो भी कंटेंट आपके पास है आपको वो रेलेवेंट लगना चाहिए कि अच्छा ठीक है ये क्वेश्चन पूछा है तो मुझे ये पता है कि मेरे नोट्स में यहाँ उस पेज में वो इन्फॉर्मेशन लिखी है तो वो मैं उसको यूज करूंगी ऐसे। तो ये एक पॉइंट है इसके लिए नोट मेकिंग के लिए। दूसरा, नोट मेकिंग के लिए मैं, मैं अपने लिए पर्सनली ये करती थी कि मैं अपने ही अपने नोट्स को मैं, मैंने फिक्स्ड नहीं किया हुआ था, मैं बार बार अपने नोट्स को मॉडिफाई करती थी। मुझे लगता था कि ये चीज़ लिखी है तो ये मुझे लगता है कि बहुत ज़्यादा मार्क्स फेचिंग नहीं है या बहुत अट्रैक्टिव नहीं है, तो मैं किसी और तरह से उसको लिखने की कोशिश करती थी। तो उससे एक फ़ायदा ये होता था कि बार बार रिपीटेड मेरा रिविजन भी होता था और मेरे नोट्स भी अपडेटेड होते थे और मॉडिफाई होते जाते थे। क्योंकि इस एग्जाम में क्या है कि इस एग्जाम में this exam is not only about yourself, एक, एक क्राउड है जिसमें you have to like stand the odd one out. तो उसको वो, वो चीज़ करने के लिए आप जैसे कि uh, पहले भी मैं हमेशा यही बोलती हूँ, अपने लिए भी मैं ये कंसीडर करती थी कि जब आप आंसर राइटिंग करते हैं जैसे, तो आपके जो नोट्स हैं वो उसमें रिफ्लेक्ट होते हैं। तो आपका कोई भी आंसर है वो एक प्लेटर की तरह है, जितना अच्छा प्लेटर दिखता है, जितना ज़्यादा उसको खूबसूरती से आप रिप्रेजेंट करेंगे, वो उतना ज़्यादा अट्रैक्टिव इंफॉर्मेशन। दो लोग हैं, दो लोग सेम इंफॉर्मेशन लिख रहे हैं, लेकिन किसी की इंफॉर्मेशन बहुत अच्छे से ऑर्गेनाइज्ड वे में लिखी हुई है, तो मुझे लगता है कि examiner will be bound to give half और one marks extra for that answer.
Good mark.
तो बस वहीं पे हमें आधा आधा नंबर सारे आंसर्स में अगर हम ले लेते हैं तो that will be there will be a good chance.
तो साथियों, मुझे लगता है एक टॉप रैंक लाने का जो मैम की फोर्टीन्थ रैंक आई है उसका सीक्रेट जो है इस पॉइंट पे आप सभी को रिवील हो गया है। तो जो मेन सीक्रेट था वो यही था। तो खैर इस पे मैं एक चीज़ कहूँगा, जैसा कि मैम ने कहा कि जो आपकी नोट मेकिंग है, तो जो आप नोट बना रहे हो आप एक छापा खाना नहीं खोल रहे हो अपने लिए कि ए से लेके जेड तक जो मिला सब कुछ लिखते चले गए। आपको कालिदास नहीं बनना है। नोट मेकिंग का पर्पस आपको ये समझना है कि जो आप नोट्स बना रहे हो वो आपके रिवीजन के लिए, वो लास्ट मोमेंट रिवीजन के लिए। तो जब नोट्स बना रहे हो इस चीज़ को हमेशा ध्यान में रखो कि वो लास्ट मोमेंट पे आपको रिवाइज करने में हेल्प चाहिए, हेल्प करना चाहिए। यदि आपके नोट्स आपको लास्ट मोमेंट पे रिवाइज करने के हेल्प कर रहे हैं तब तो उनकी यूटिलिटी है। अगर आपने नोट्स ही इस तरीके से बनाए हैं कि लक्ष्मीकांत की एक एक लाइन जो है अपने नोट्स में लिख दी है, तो उसका आपको कोई फायदा या बेनिफिट नहीं होगा। और इसी से निकल के दूसरी चीज आती है, जैसा मैम ने बोला कि जब भी कोई नई चीज सामने आती है उसको लेके नोट मत बनाने लग जाओ, क्योंकि आपका जो दिमाग जिस तरीके से काम करता है, जब आप कोई चीज़ पढ़ते हो उसमें से काफ़ी सारी चीज़ें आपको एज it is समझ में आ जाती हैं, कुछ चीज़ें नहीं समझ में आती हैं। और तीसरा पॉइंट जो मैम ने बोला, आपको सिलेबस से, आपको पीवाईक्यू से उस चीज़ को रिलेट करना है। यदि जो इन्फॉर्मेशन आप पढ़ रहे हो वो पीवाईक्यू से, सिलेबस से रिलेट कर रही है, तब उसको अपने नोट में डाल दीजिए, या वो चीज़ आप याद नहीं कर सकते उसको अपने नोट में डाल दीजिए, या वो कोई कॉन्सेप्ट है जिसके बेसिस पे मल्टीपल क्वेश्चन सॉल्व होने वाले हैं उसको अपने नोट्स में डाल दीजिए। और एक इंपॉर्टेंट चीज़ मैम ने बोली कि मैम अपने नोट्स को मॉडिफाई करते चले जाते थे। तो मैम इससे निकल के दूसरा सवाल आता है कि जब आप अपने नोट्स को मॉडिफाई कर लेते थे तो ये क्या फिजिकल नोट्स होते थे या डिजिटल नोट्स होते थे?
स्टार्टिंग में जब मैंने नोट्स बनाना शुरू किया था तब वो सारे फिजिकल नोट्स होते थे। ग्रेजुअली फिर मैंने उनको डिजिटाइज भी करना शुरू किया, क्योंकि वो वो एक पर्सनल रीज़न की वजह से, क्योंकि ऐसा कुछ मैंडेटरी नहीं है कि आपको फिजिकल नोट्स ही बनाने हैं या डिजिटल नोट्स ही बनाने हैं, वो अपने कन्वीनियंस के हिसाब से बना सकते हैं। क्योंकि कभी कभी मुझे ट्रैवल भी करना होता था, तो इसलिए अब जब डिजिटल नोट्स होते हैं तो कभी भी बहुत हैंडी होते हैं।
चलते चलते ही पढ़ लें, आसानी रहती है।
तो बाकी अगर फिजिकल नोट्स बनाने में अगर कोई ज़्यादा कंफर्टेबल है तो ऐसा कुछ उसमें कंपलसरी नहीं है कि आपको डिजिटाइज ही करना है या फिर फिजिकल नोट्स ही बनाने हैं।
तो जहाँ पे जैसा कंफर्ट है उस हिसाब से आप अपने नोट्स बना सकते हो।
यस यस।
तो मैम अब इससे तो ये आशा है कि प्रीलिम्स क्लियर हो जाएगा, अब मेंस पे आ जाते हैं। तो मेंस की तैयारी कैसे करें, मतलब शुरू से ही करें या पहले वेट करें कि प्रीलिम्स होगा उसके बाद जो है मेंस के लिए बैठेंगे? क्या स्ट्रेटेजी रहनी चाहिए या कैसा करें तो बेहतर रहेगा?
ये तो देखिए बहुत स्ट्रैटेजिक एक मिस्टेक हो जाएगी कि आपको पता च-, क्योंकि वैसे भी प्रीलिम्स जैसे कितना इतना डाइसी होता जा रहा है, सडनली आपको पता चलता है कि आपका प्रीलिम्स क्वालिफाई हो गया है, अब आपके पास सिर्फ तीन महीने हैं और आपको अपने मेंस की प्रिपरेशन करनी है, तो वो तो बहुत एक स्टेट ऑफ पैनिक हो जाएगा। और दूसरी चीज़ ये भी है कि जब आप प्रिपरेशन स्टार्ट करते हैं तो जब अगर आप अपनी प्रिपरेशन को इंटीग्रेट करके चलते हैं प्रीलिम्स और मेंस की प्रिपरेशन को, तो वो ज़्यादा इफेक्टिव होती है आपके लिए और वो ज़्यादा सस्टेनेबल प्रिपरेशन होती है। तो पहले से जब जब आप प्रिपेयर करते हैं, क्योंकि प्रीलिम्स आप दो महीने में तैयार कर सकते हैं, एग्जाम से पहले आपको फैक्ट्स देखने होते हैं, लेकिन मेंस के प्रिपरेशन आप दो महीने में नहीं कर सकते।
हम्म।
उसके लिए आपको थ्रू आउट एक बहुत बड़ा एक होराइजन है जिसको कवर करना होता है। तो जब भी अगर जो भी ऐसे लोग हैं जो कि प्रिपरेशन अभी स्टार्ट कर रहे हैं या फिर जिन्होंने अपना पहला अटेम्प्ट नहीं दिया है या देना चाहते हैं आप, तो उनके लिए इम्पोर्टेंट ये है कि वो अपनी तैयारी जो करें वो मेंस के पर्सपेक्टिव से पहले करें। क्योंकि एक आ, मैं अपने लिए मेरा पर्सनल एक ये ओपिनियन अपने लिए ये था कि मैं अपनी मेंस की तैयारी पूरी रखूंगी, जिस दिन मेरा प्रीलिम्स क्वालिफाई होगा मैं उस दिन मेंस को बहुत अच्छे से करूंगी।
जिस दिन
मेरी अपने लिए ये स्ट्रैटेजी थी। इसलिए भी मेरा ये जो UPPCS का जो मेरा एग्जाम था अभी 2022 का, ये मेरा पहला ही मेंस था। तो पहले मेंस में ही I could do good job.
नहीं।
So ये मेरी अपनी पर्सनल स्ट्रैटेजी थी। तो मुझे लगता है कि मेंस के लिए स्टार्टिंग से प्रिपेयर करना बहुत ज़रूरी है और उससे एक आपकी प्रिपरेशन स्ट्रीमलाइंड रहती है, एक डायरेक्शन में एक स्ट्रीमलाइंड रहती है।
तो साथियों, ऐसा कहते हैं कि जैसे प्रीलिम्स नहीं होगा तो क्या होगा, लेकिन आगे की कहानी ये है, मेंस नहीं हुआ तो कुछ भी नहीं होगा। तो अगर प्रीलिम्स मल्टीपल टाइम्स क्वालिफाई कर रहे हो और अगर मेंस नहीं हो रहा है ना, तो आपका जो प्रिपरेशन का साइकिल है वो फिर से शुरू हो जाता है। तो जैसा मैम ने कहा कि मेंस की तैयारी ऐसे रखो कि प्रीलिम्स डाइसी है, अनसर्टेन है, नहीं होता है, लेकिन जिस बार हो उस बार जो है आप एंड टू एंड पूरा साइकिल जो है एक ही बार में कंप्लीट कर लो। और उसके लिए जो सबसे बेस्ट अप्रोच है, जैसा मैम ने कहा, इंटीग्रेटेड अप्रोच है। मेंस का भी I think ma'am वही पीवाईक्यू आप देखिए, उनको एनालाइज कीजिए, उसके बेसिस पे आप तैयारी कीजिए।
यस।
जो आपके नोट्स बन रहे हैं जिस हिसाब से बना रहे हो उस चीज़ को भी करो। और जो एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ मैम ने बोली उसको मैं रिपीट करना चाहूँगा। जो लोग नोट बना रहे हैं आप लोग नोट में लिख सकते हो या इसको थोड़ा ध्यान से सुनिएगा। मैम ने कहा कि आप प्रीलिम्स जो है दो महीने में क्लियर कर सकते हो पढ़ के, लेकिन आप मेंस क्वालिफाई नहीं कर पाओगे इतने टाइम में। तो अगर इसको और भी आसानी से समझना है तो इसको बॉडी बिल्डिंग की तरह समझो। आप में से कई लोग जिम जाते होंगे, तो अगर मैं दस दिन की एक्सरसाइज एक दिन में करूंगा तो जो मेरी बॉडी है वो दस दिन के बराबर नहीं बन जाएगी।
मेंस में जो आंसर राइटिंग है, जो आपकी कंसेप्चुअल बिल्डिंग है, जो आपकी चीज़ों की समझ है, वो समय मांगती है। आपको उतना समय देना पड़ेगा अपने आइडियाज़ को एक कोहेरेंस वे में लाने के लिए, चीज़ों को समझने के लिए, चीज़ों पे अपना एक पर्सपेक्टिव बनाने के लिए, और ये सारी चीज़ें समय मांगती हैं। आप इसको एक महीने या दो महीने में नहीं कर सकते हो। जो एस्से के लिए आपकी प्रिपरेशन होगी, जो आपको एस्से के ओपनर्स की लाइनें चाहिए होंगी, स्टोरीज चाहिए होंगी, एग्जाम्पल्स चाहिए होंगे, आपके जो जीएस पेपर्स में आप एग्जाम्पल्स कोट करोगे, केस स्टडीज कोट करोगे, ये एक या दो दिन में आप नहीं कर सकते हो। इसीलिए ये जो है एक थ्रू आउट द ईयर आपको पूरे साल भर जो है इस चीज के लिए सोच सोच के करना पड़ेगा। आप जो कंटेंट पढ़ रहे हो, आपके दिमाग में ये चीज आना चाहिए वो कंटेंट देख के कि इस कंटेंट पे प्रीलिम्स में इस टाइप का क्वेश्चन बन सकता है, इस कंटेंट पे मेंस पे इस टाइप का क्वेश्चन बन सकता है। आप एक प्री प्लानिंग लेके चलोगे कि ये टॉपिक है, इस टॉपिक पे ये सवाल पूछेगा तो मैं ये लिखूंगा। आप इसका उल्टा लेके नहीं चल सकते हो कि देखेंगे वो जो पूछेगा। फिर जब इस फिलोसफी में चलोगे ना कि मेंस में देखते हैं वो क्या पूछेगा, फिर वो जो कहते हैं ना वो पूछेगा कुछ भी, आप लिख के वही आओगे जो आपको आता है। वो कुछ भी पूछ रहा है आप वही लिखोगे जो आपको आता है। और फिर वहीं पे जो लोग होते हैं जो कहते हैं कि लिख के तो पूरा आए थे लेकिन मार्क्स नहीं मिला था, तो मार्क्स इसी वजह से नहीं मिले थे, वो पूछ कुछ और रहा था, आप लिख के कुछ और आ रहे हो जो चीज आपको आती थी। तो इसीलिए साथियों जो मेंस की प्रिपरेशन है उसको शुरू से ही, स्टार्टिंग से ही बिल्ड कीजिए, क्योंकि ये चीज़ समय लेती है। अपने आइडियाज़ को परिपक्व कीजिए, मैच्योर कीजिए, अपनी राइटिंग पे वर्क करिए। और मैम यहीं से एक चीज़ आ जाती है, राइटिंग पे आ जाती है। तो बहुत सारे जो लोग होते हैं दोनों ही भाषाओं में ले लेते हैं, चाहे हिंदी हो चाहे इंग्लिश हो, तो जो लैंग्वेज पे पकड़ होती है उतनी अच्छी नहीं होती है। कुछ के ग्रामर ग्रामेटिकल मिस्टेक्स रहती हैं, सेंटेंस फॉर्मेशन रहती है, और वहां से उठ के आपको एक अच्छा आंसर देना है। जैसा कि आपने बोला आपका आंसर स्टैंड आउट करना चाहिए, अल्टीमेटली यही सिलेक्शन दिलाएगा। ये आपका प्लेटर है, आप जितना बेटर सर्व करोगे उतने अच्छे नंबर मिलेंगे। तो मैम जो एकदम बेसिक लेवल पे हैं आंसर राइटिंग में, जिन्होंने जस्ट अभी अभी तैयारी शुरू करी है, तो उनके लिए आप क्या एडवाइस दोगे कि वो इसको कैसे बेहतर कर सकते हैं?
देखिए, जो भी लोग अभी स्टार्ट कर रहे हैं आंसर राइटिंग, या फिर जिनके साथ ये वाली प्रॉब्लम आती है कि वो ग्रामेटिकली थोड़ा सा उनका एरर हो जाता है लिखने में, तो आ, हमें इसको ऐसे समझना चाहिए कि जब हम UPPSC में आंसर लिखते हैं तो वो आंसर एट मार्क्स का और एक ट्वेल्व मार्क्स का एक आंसर होता है।
तो बहुत ज़्यादा हमें उसमें अ, उसके जो लैंग्वेज है उस पर इतना ज़्यादा फोकस ना करते हुए हमें प्रायोरिटाइज ये करना है कि हम उस आंसर को कैसे रिच बनाएं, वैल्यू कैसे ऐड करें हम उस आंसर में, या फिर हम उसके उस आंसर में हम कैसे हम इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करें।
वैल्यू कैसे
क्योंकि जब आप ग्रामर पे जाने लगेंगे तो ऐसा होगा कि आपने एक आंसर की जगह वो एक शॉर्ट ऐसे लिख दिया है, एक शॉर्ट आर्टिकल लिख दिया है, लेकिन उस आंसर की रिक्वायरमेंट वो नहीं है।
ऐसे लिख दिया,
कभी कभी ऐसा भी होता है कि किसी एक आंसर में बहुत सारे पार्ट्स भी होते हैं, मल्टीपल पार्ट्स होते हैं, टू पार्ट्स हैं, थ्री पार्ट्स हैं। कोशिश ये करें कि हम वो जो कीवर्ड्स हैं वो हमारे आंसर में रिफ्लेक्ट होने चाहिए, ना कि हमें इतना ज़्यादा उसकी लैंग्वेज पे, उस पे, उसकी ग्रामर पे बहुत ज़्यादा फोकस नहीं करना है।
उस पर
उसके लिए हम मल्टीपल तरह से उसको यूज़ कर सकते हैं। जैसे अपने आंसर में हम ऐसे दिखा सकते हैं कि अगर हमें पॉइंटर्स ठीक से हमारे नहीं बन रहे हैं, हमें लग रहा है कि पॉइंटर्स लिखने की वजह से ऐसा हो रहा है कि वन लाइन लिख रहे हैं, टू लाइन्स लिख रहे हैं, तो वो गलत साउंड हो रहा है, तो हम उसमें क्लाउड के फॉर्म में या फिर हम उसको एक डायग्राम या फिर स्कीमेटिक्स के फॉर्म में उसको दिखा सकते हैं, जिससे क्या होगा कि एग्जामिनर को ये पता है कि हाँ ये जो भी कैंडिडेट है इसको नॉलेज इंफॉर्मेशन है इसके बारे में। तो वो जो कीवर्ड्स हैं वो आपके आंसर में रिफ्लेक्ट होने चाहिए, वो मैटर करता है।
वो मैटर करता है। तो साथियों, जैसा मैम ने कहा कि जो आपका मेंस का आंसर रहेगा, अगर वो आसान सवाल भी पूछ रहा है, मान लीजिए यहीं पे एक सवाल पूछ लेते हैं, सब लोग अपना अपना इंट्रोडक्शन दो, सवाल तो बहुत बेसिक सा है, लेकिन इस बेसिक क्वेश्चन में भी अगर आप सोचोगे तो पाओगे कि आप जितने लोग हो उसको डिफरेंट वे में आंसर करोगे, और इसमें से कुछ आंसर्स जो होंगे वो स्टैंड आउट करेंगे, वो बाकियों से बेहतर होंगे। तो ये चीज़ आपको सोचनी है कि आप वहां पे ऐसी क्या इंफॉर्मेशन दे रहे हो, आप अपने आंसर का रेलेवेंस कितना मेंटेन कर पा रहे हो क्वेश्चन से, जो पूछ रहा है वही चीज़ आप एग्जामिनर को बता रहे हो। तो ये चीज़ एक मैटर करेगी आपको बेहतर मार्क्स दिलाने में। और जैसा मैम ने कहा, आप प्रैक्टिस करते रहिए साथ के साथ, ये सबसे बेहतर सोल्यूशन है अपनी लेखनी सुधारने का, अपनी आंसर राइटिंग सुधारने का। और अगर आपका लेवल नहीं है वैसा, शुरू में मैम मेरे ख्याल से जब हम सभी शुरुआत करते हैं बहुत बेसिक सा ही लिखते हैं, तो उस पर डरना या रुकना नहीं है, बल्कि धीरे धीरे अपग्रेड करते चले जाना।
बिल्कुल।
तो मैम जो मेंस में जो पेपर होते हैं, तो हर एक पेपर पे कोई एक स्पेशल स्ट्रेटजी आपकी या कुछ स्पेशल इंसाइट जो आपने फाइंड किया हो जीएस में, एसए में, उस पे कुछ अगर आप बताना चाहें तो।
यस, सबसे पहले तो एक जो स्पेशल जो चीज़ जो मुझे अपनी प्रिपरेशन में लगी वो मैं शेयर करना चाहती हूँ।
जैसे कि अभी जो 2023 का जो मेंस हुआ था यूपीपीएससी का, तो जो यूपी स्पेशल पेपर 5 और 6, वो अभी पहली बार हुआ है ये पेपर। इसके पहले लास्ट टाइम तब जब जब मैंने 22 का जो अटेम्प्ट दिया था मेंस, उसमें यूपी स्पेशल का पेपर नहीं होता था, उसमें ऑप्शनल का पेपर होता था। बट uh, जो मैंने अपने लिए जो यूपी स्पेशल के मेंस के लिए कुछ नोट्स स्पेसिफिक बना रखे थे, जो मैंने ये सोचा था कि जब मैं मेंस अपना लिखूंगी तो मैं इन चीज़ों को अपने आंसर्स में रिफ्लेक्ट करूंगी। तो I was very much surprise to see कि अभी जो 23 में जो क्वेश्चंस आए हैं, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चंस हैं जो मैंने डायरेक्टली ऑलरेडी अपने पिछले नोट्स में इंक्लूड कर रखे थे, किसी पॉलिसी के फॉर्म में या फिर किसी इंफॉर्मेशन के फॉर्म में।
बना
तो ये बहुत ज़रूरी है, इसीलिए मैं बार बार इस पे एम्फसाइज करती हूँ कि आपके जो आपके जो नोट मेकिंग है वो आपकी इमीडिएट, ऐसा नहीं है कि वो आप आपने आज नोट्स बना लिए वो आपके सिर्फ दो महीने के बाद जो आपका एग्जाम है बस वो उसमें काम आएंगे। वो इफेक्टिव ऐसे होना चाहिए कि वो आगे भी आपको यूजफुल वो उस तरह से रहने चाहिए। तो G S one two three और फोर की पहले जब बात करते हैं इसमें, तो इसमें जो अलग कर सकते हैं, जैसे कि बहुत सारे ऐसे भी स्टूडेंट्स होंगे जो यूपीएससी और UPPS की प्रिपरेशन साइमल्टेनियसली कर रहे होंगे, मोस्टली करते हैं लोग, स्टेट स्टेट को साथ में लेके प्रिपेयर करते हैं।
हम्म।
तो आपका जो आंसर है वो कैसे बाकियों से स्टैंड आउट कैसे होगा? तो इसमें दो चीज़ें जो इम्पोर्टेंट हैं वो ये हैं कि जब जी एस वन में कोई क्वेश्चन है तो बहुत सिंपल क्वेश्चन है, सपोज नॉन कोऑपरेशन मूवमेंट पे कोई क्वेश्चन आया है जो कि जनरल क्वेश्चन है, एग्जामिनर आपसे एक्सपेक्ट कर रहा है कि आप नॉन कोऑपरेशन के बारे में लिखें, लेकिन आपका आंसर डिफरेंट यूपी के पर्सपेक्टिव से तब होगा जब आप यूपी के जो फ्रीडम फाइटर्स हैं या फिर यूपी स्पेसिफिक जो नॉन कोऑपरेशन की इंफॉर्मेशन है वो आप अपने जनरल आंसर के साथ इंटीग्रेट करें।
हम्म।
और ये आप सारे आंसर्स में कर सकते हैं। जी एस थ्री में स्पेशली अगर आप कोई भी इंफॉर्मेशन दिखा रहे हैं अपने आंसर में, एक दो तरह के स्टूडेंट्स होते हैं, एक ऐसे स्टूडेंट होंगे जो नॉर्मल पॉइंट्स के फॉर्म में अपनी इंफॉर्मेशन को दिखाएंगे, दूसरा स्टूडेंट ऐसा भी होगा जो मैं <laughs> करती थी, मैं कोई ऐसी इंफॉर्मेशन होती थी, सपोज इरिगेशन का क्वेश्चन है, तो मैं क्या करूंगी अपने आंसर में कि मैं एक यूपी का मैप बनाऊंगी और मैं यूपी का मैप बना के कुछ एरियाज, कुछ इन्फॉर्मेशन, मतलब मैप ऐसा होना चाहिए वो इन्फॉर्मेटिव हो कि कहाँ पे कैनाल इरिगेशन हो रहा है या फिर टैंक इरिगेशन कौन से वाले पार्ट्स में हो रहा है, एक दो एग्जांपल वो मैप में ही मैं करके और फिर मैं वो जनरल आंसर इरिगेशन का जो है वो लिखूंगी।
हम्म। हम्म। हम्म।
तो उससे क्या होगा कि जो आपका आंसर है वो बहुत ज्यादा जनरल नहीं लग रहा है, वो ऐसा लगेगा कि आप यूपी का एग्जाम दे रहे हो, यूपीपीएससी का आप एग्जाम दे रहे हो, तो वो चीज आपको स्टैंड आउट करेगी दूसरे लोगों से।
यस, क्या बहुत बहुत सही, बहुत सही बात।
तो इसी पे साथियों, जैसे मैम ने अभी बात करी, तो अगर आप लोगों ने इस बार मेंस का पेपर देखा हो तो उसने मेरे ख्याल से सॉइल प्रोफाइल पे एक क्वेश्चन पूछा था। अब क्वेश्चन तो बहुत बेसिक है, सॉइल प्रोफाइल का क्या यूटिलिटी है, वो चीज, इस चीज़ से कुछ रिलेटेड क्वेश्चन था। अब क्वेश्चन इतना सिंपल है, बट आप इसको किस तरीके से आंसर करते हो ये चीज़ मैटर करेगी। और जैसा कि मैम ने कहा, जो क्वेश्चन है वो काफ़ी बेसिक टाइप लगा लो या कैसे भी आ रहे हैं, वहाँ पे आप कैसे आंसर करोगे। जैसे जहाँ तक मुझे याद है एक क्वेश्चन पूछा था, crimes against women is increasing या कुछ इस टाइप का पूछा था, तो इस पे आप क्या पर्सपेक्टिव दे के आंसर करोगे, क्योंकि इसका कोई एक एग्जैक्ट हाँ या ना नहीं है, आपको सब्सटेंशिएट करना है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको देखनी पड़ेगी। और, अ, मैम जो आपने दो यूपी स्पेशल, अ, पेपर्स की बात करी जीएस में, तो उसके लिए कहाँ से आपने मटेरियल लिया था, कैसे उसका, कहाँ से उसकी प्रिपरेशन कहाँ से करी थी?
यूपी स्पेशल के लिए आ, कोई भी जनरल, कोई भी कंटेंट किसी भी कोचिंग से आप रेफर कर सकते हैं। study iq का भी मटेरियल रेफर कर सकते हैं, जो कि यूपी स्पेसिफिक, जो यूपी की कुछ स्टैटिक इंफॉर्मेशन, जैसे कि यूपी की का हिस्टोरिकल पॉइंट ऑफ व्यू, या फिर यूपी के ज्योग्राफी, यूपी के जो भी वेजिटेशन है यूपी में, कुछ प्रॉब्लम्स हैं यूपी के, ट्राइब्स हैं, या फिर इस तरह की सोसाइटी यूपी में, या जैसे कि हम बात करते हैं मिनरल्स की बात करते हैं, कहाँ कहाँ पे कौन कौन से रीजन में मिनरल्स हैं, तो वो चीज़ यूपी के, जो यूपी का एक स्टैटिक पार्ट है वो कवर अप कर सकते हैं कहीं से भी।
हम्म,
और कोशिश करें कि उसको किसी तरह से, अगर कोई ऐसी इन्फॉर्मेशन है, सपोज मिनरल्स हैं, तो मिनरल्स में अगर आप नॉर्मली आप इंफॉर्मेशन लिखने की जगह एक छोटा सा मैप बना देंगे कि हाँ नीचे वाला जो बुंदेलखंड वाला रीजन है यहाँ पे हमें मेटालिक नॉन मेटालिक मिनरल्स मिलते हैं, या फिर थोड़ा सा वो जो ऊपर सहारनपुर वाला जो बेल्ट है वहाँ पे मिनरल्स मिलते हैं।
हम्म, हम्म।
तो अगर आप ऐसे करके अपनी इंफॉर्मेशन को दिखाते हैं तो जो एग्जामिनर है उसको बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं करनी है आप, आपकी जो कॉपी में इंफॉर्मेशन लिखी है उसको ढूंढने में। और इससे होता क्या है, दूसरा फायदा कि आपको जो पेज मिला हुआ है, दो पेजेस मिलते हैं एट मार्क्स के आंसर लिखने के लिए, और फिर जो ट्वेल्व मार्क्स का आंसर होता है उसके लिए थ्री पेजेस, जो थ्री साइड्स होते हैं। तो उस पेपर को आप अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं। आपकी जो कॉपी है वो थ्रू आउट बहुत यूनिफॉर्म, बहुत ऑर्गेनाइज्ड कॉपी दिखती है। तो ये काफ़ी इफेक्टिव मुझे लगता है कि मार्क्स फैच करने में रहता है।
यस मैम, तो आंसर आना ही नहीं चाहिए, उसको प्रेजेंट करना भी अच्छे से आना चाहिए।
यस, यस,
अगर हमारा प्रेजेंटेशन सही नहीं है तो उसमें भी दिक्कत आती है। तो प्रेजेंटेशन में साथियों इंट्रोडक्शन, बॉडी, कंक्लूजन ये तो बेसिक रहता ही है। साथ में जैसा मैम ने बोला, मैम ने डायग्राम्स बनाए थे, मैम ने पॉइंटर्स या क्लाउड फॉर्म में जो चीज़ आप कह लीजिए उन चीज़ों को भी यूज़ किया था। तो आप जितने इनोवेटिव हो सकते हो, आप क्रिएटिव हो सकते हो।
ये आप पे निर्भर करेगा। और एक ऐसी चीज़ है जो आपको कोई सिखा नहीं सकता या थोप नहीं कर सकता है, ये आपके खुद से अंदर आनी चाहिए, मैं अपने आंसर को किस तरीके से बेहतर बना सकता हूँ। और बेहतर बनाते हुए बस एक चीज़ का ख्याल रखना है कि आंसर रेलिवेंट होना चाहिए, आंसर में आपके इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। आपको जो नंबर मिलेंगे वो इन्फॉर्मेशन के लिए मिलेंगे, ट्राइंगल या सर्कल या स्क्वायर बनाने के लिए नहीं मिलेंगे। तो ये मत सोचिएगा कि या मैं चार गोले बना के आ गया हूँ आंसर में तो अब मुझे ज़्यादा मार्क्स मिलेंगे। वो गोले बनाने के लिए नंबर नहीं मिलते हैं आपको त्रिभुज और स्क्वायर बनाने के लिए। दी आंसर्स जो मार्क्स हैं आपको इंफॉर्मेशन पे मिलेगा। अब ये आप पे है, जो मैम ने बोला लिमिटेड स्पेस में आप किस तरीके से इंफॉर्मेशन को प्रेजेंट करते हो। मैम इससे रिलेटेड दो क्वेश्चंस और हैं मेरे। एक तो जैसे जब नंबर ऑफ क्वेश्चंस आते हैं पेपर में तो कुछ क्वेश्चंस ऐसे होते हैं जिसका हमें कोई आइडिया नहीं रहता है या कुछ पता नहीं रहता है। तो इसमें मेरे को दो चीज़ बता दीजिएगा आप अपने एक्सपीरियंस से, क्या पूरा पेपर अटेम्प्ट करने में समझदारी है कि जितने क्वेश्चन आए सब में कुछ ना कुछ लिख के आऊंगा, या फिर जो एक दूसरी अप्रोच है कि मेरे को इसमें से कुछ लिमिटेड सेट ऑफ क्वेश्चंस हैं जो मेरे को बहुत अच्छे से आते हैं, इसको तो मैं बहुत अच्छा लिखूंगा, बाद में देखूंगा अगर टाइम मिला तो जो क्वेश्चंस जिसपे मेरे को कुछ पता नहीं चल रहा है, हवा नहीं लग रही, उसमें उसको बाद में अप्रोच करूंगा। तो इस पे आपका क्या अप्रोच रहता है?
देखिए, पहले तो कोशिश यही करनी चाहिए कि पूरा पेपर अटेम्प्ट हो जाए, क्योंकि वाइज डिसीजन यही होता है कि अगर आपको सपोज कोई क्वेश्चन है जो आपको ऐसा लग रहा है कि ये आपको बहुत अच्छे से आता है, लेकिन किसी भी, जैसे कि अभी इसके पहले हम लोग बात कर रहे थे कि किसी भी आंसर को लिखने के, प्रेजेंट करने के बहुत सारे पर्सपेक्टिव हो सकते हैं। आपको लग रहा था कि ये वाला पर्सपेक्टिव इसका अच्छा है, लेकिन हो सकता है कि उसका कोई और बेटर पर्सपेक्टिव भी हो। तो इसलिए सिर्फ ये सोचना कि जो मुझे क्वेश्चन अच्छे आते हैं सिर्फ मैं उन्हीं पे फोकस करूं, तो उससे क्या होगा कि जहां कहीं आप एवरेज लिख के शायद वो एट मार्क्स का क्वेश्चन है तो वहां पे आपको वो तीन मार्क्स या दो मार्क्स आपको मिल सकते थे। यहाँ पे आपने जो बहुत अच्छा लिख दिया शायद आपको आधा मार्क्स वो एक्स्ट्रा दे देगा, लेकिन वहां पे वो आपके मार्क्स कॉम्प्रोमाइज हो गए, जो टू पॉइंट फाइव मार्क्स आपके कॉम्प्रोमाइज हो गए। तो पहले तो ये कोशिश करनी चाहिए कि आप आ, ज, आ, सारे जो क्वेश्चंस हैं वो अटेम्प्ट करने की कोशिश करें। कभी कभी ये होता है कि सिक्सटीन आउट ऑफ ट्वेंटी क्वेश्चंस हमें ऐसा होता है जो आते ही हैं, तीन या चार क्वेश्चंस होते हैं जिसमें थोड़ा सा ये लगता है कि कॉन्फिडेंस नहीं आ रहा है, ये तो पढ़ा नहीं है कभी भी।
आते हैं। हम्म।
तो उसमें जितनी आपका जो एक एक होता है आपका कॉमन सेंस या फिर जो आपका एक नेचुरल जो रीजनिंग होती है उसका यूज करके उसको अटेम्प्ट करने की कोशिश करें।
नहीं होती है।
और इन केस वो आपको बिल्कुल ही नहीं आता है, मतलब आपको पता ही नहीं है, कोई ऐसा कीवर्ड पूछ लिया है। कभी कभी ये होता है कि हम जो क्वेश्चन लिखा होता है वो इंग्लिश और हिंदी में दोनों में लिखा होता है, इंग्लिश वाला समझ में नहीं आ रहा, तो एक बार उसको हिंदी में भी पढ़ के देखें, शायद वो वो टर्म आपको नहीं समझ में आ रहा, लेकिन आप हिंदी में पढ़ेंगे तो वो समझ में आ जाएगा।
हाँ।
तो ऐसे उसको मतलब एफर्ट अपनी तरफ से पूरा लगाना चाहिए। फिर बिल्कुल ही ऐसा लग रहा है कि नहीं इसके बारे में तो मुझे कुछ भी नहीं पता है, तो शायद वो एक क्वेश्चन आप कॉम्प्रोमाइज कर सकते हैं।
वो भी सॉल्व हो जाएगा। हम्म।
और वैसे कोशिश ये करनी चाहिए कि पूरा पेपर तो एटलीस्ट पूरा अटेम्प्ट करें।
इस सारे। तो मैम प्रीलिम्स पे भी आ गए, मेंस पे भी आ गए। अब एक बेसिक क्वेश्चन जो सारे स्टूडेंट्स को होगा, न्यूज़पेपर बता दो कौन सा वाला आपने पढ़ा था जो हम भी पढ़ें। तो न्यूज़पेपर्स में क्या कुछ सिलेक्टेड न्यूज़पेपर्स हैं जो अच्छे हैं, जो बेहतर हैं, जिनको पढ़ा जा सकता है?
न्यूज़पेपर में देखिए, जो भी लोग प्रिपेयर करते हैं मोस्टली हिंदू, इंडियन एक्सप्रेस, इस तरह के न्यूज़पेपर्स को, या फिर जो अगर जो फाइनेंशियल जो पेपर्स होते हैं, बिजनेस लाइन, इस तरह के पेपर्स को रेफर करते हैं। न्यूज़पेपर कभी कभी हम पीयर प्रेशर में आके ऐसा उठा लेते हैं, जैसे कोई पेपर है जिसकी लैंग्वेज हमें समझ में नहीं आ रही है और पीयर प्रेशर में हमने वो उठा लिया है, तो ये वाली गलती नहीं करनी चाहिए।
मैं आके पढ़ता हूँ। नहीं, नहीं आ रही।
ऐसा आप न्यूज़पेपर उठाएं, अगर आप हिंदी में प्रिपेयर कर रहे हैं तो हिंदी का न्यूज़पेपर, या फिर इंग्लिश में प्रिपेयर कर रहे हैं तो ऐसा इंग्लिश का न्यूज़पेपर जिसकी लैंग्वेज आपको समझ में आए और जो समझ में आए कि इसमें ये क्या आपको बताना चाह रहे हैं, ये क्या कन्वे करना चाह रहे हैं।
क्या लिखा। तो साथियों न्यूज़पेपर आप अपनी सुविधा अनुसार, अपनी समझ अनुसार पढ़ सकते हो। न्यूज़पेपर पढ़ते वक्त एक बात का ख्याल रखो कि न्यूज़पेपर अपने लिए पढ़ रहे हो, सामने बैठे वाले जो सीट पे बैठा हुआ है उसको दिखाने के लिए नहीं कि मैं न्यूज़पेपर पढ़ रहा हूँ। अगर आप जो टॉपिक पढ़ रहे हो आपको समझ में आ रहा है तब तो सही है, आप सही चीज़ पढ़ रहे हो। और न्यूज़पेपर में भी न्यूज़ पढ़नी है, इंफॉर्मेशन पढ़नी है, पॉलिटिक्स नहीं पढ़नी है। उत्तेजित नहीं हो जाना है कि कोई टॉपिक पढ़ लिया अब चाय समोसा पे पूरे दिन वहीं पे, मतलब आज तो ये मुद्दा मैं यहीं पे सुलझा के रहूंगा। तो अपनी जो प्रिपरेशन है न्यूज़पेपर को लेके फोकस करनी है कि यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। न्यूज़पेपर के बहाव में आके बह नहीं जाना है कि वहां पे कोई मुद्दा चल रहा है जिसका एग्जामिनेशन से कोई लेना देना नहीं है, आप उस पर लगे हुए हो दिन रात, आ जाओ मैं सुलझा देता हूँ, होम मिनिस्ट्री को मैं ही सजेशन दूंगा, ऐसा कैसे कर रहे हो तुम लोग। तो ये चीज़ नहीं करनी है आपको। एग्जाम वाले टॉपिक्स पे फोकस रखना है, एग्जाम से रिलेटेड जो इन्फॉर्मेशन है उसको लेनी है, और न्यूज़पेपर को एक मीडियम बनाना है अपने प्री के लिए, मेंस के लिए, इंटरव्यू वाले स्टेज के लिए, जो चीज़ें पूछी जा सकती हैं वो चीज़ें पकड़ने के लिए। तो न्यूज़पेपर दोनों तरीके से काम करते हैं, जैसा मैंने देखा है स्पेशली आजकल के टाइम्स में, ये आपको डिफोकस भी बड़ी जल्दी कर सकते हैं, कहीं और डाइवर्ट कर दिया प्रिपरेशन से उठा के। आपको अपना फोकस केवल और केवल एग्जाम पे रखना है जब न्यूज़पेपर पढ़ रहे हो। जो आपके काम की चीज़ है उसको पढ़ लिया, जो काम की चीज़ नहीं है उसको इग्नोर कर दीजिए, या जब आपकी प्रिपरेशन खत्म हो जाए उसके बाद तो आपके पास समय रहेगा ही।
गंभीर मुद्दों को सुलझाने का। तो मैम अब हम इंटरव्यू तक पहुंच गए।
मैं आपके न्यूज़पेपर वाले पॉइंट पे एक चीज़ ऐड ऑन करना चाहती हूँ कि जब हम न्यूज़पेपर पढ़ते हैं तो एक चीज़ ये भी होती है कि कभी-कभी हम इतने इमोशनल हो जाते हैं न्यूज़पेपर पढ़ते हुए कि हम तीन घंटे न्यूज़पेपर ही पढ़ते रह जाते हैं।
यस मैम,
तो उसको बहुत स्ट्रैटेजिकली और बहुत अनइमोशनल होके आपको अपना न्यूज़पेपर कवर करना है। You have to decide कि अच्छा ये बस मेरे पास ये डेढ़ घंटे हैं या फिर एक घंटा डेढ़ घंटा, बस इसमें मुझे अपना न्यूज़पेपर कवर करना है।
कवर करना है तो, तो न्यूज़पेपर पे ज़रूरत से ज़्यादा समय नहीं देना है, वो आपको एक बेसिक लेवल की इंफॉर्मेशन देगा।
तो वो चीज़ भी मैटर करती है।
और इसको इस तरीके से भी समझिए, न्यूज़पेपर जिस चीज़ के लिए बने हुए हैं उनका जो रेलेवेंस है या जो उनका काम है वो कहीं और के लिए बने हुए हैं। वो UPPCS के लिए न्यूज़पेपर नहीं छाप रहे कि आप न्यूज़पेपर पढ़ोगे तो UPPCS में हेल्प मिलेगी। न्यूज़पेपर का अपना एक डिफरेंट रेलेवेंस है, एग्जाम अपनी जगह है। आपको देखना है कि न्यूज़पेपर में से आप क्या चीज़ ले सकते हो। और जैसा मैम ने कहा, एक डीअटैच्ड वे में इमोशंस को साइड में रख के आपको इन्फॉर्मेशंस को एनालाइज करना है, मुद्दों को एनालाइज करना है, उसके प्रोस कॉन्स को एनालाइज करना है, उसका कंक्लूजन अपने दिमाग में सही बिठाना है जो कि आप UPPCS एग्जामिनेशन में लिख सकते हो। और यदि कुछ ऐसे टॉपिक्स आ रहे हैं जिन पे आपको नहीं समझ रहा है उसका बेस क्या होगा, तो उसका बेस जो है, जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है, जो हमारी सुप्रीम कोर्ट की गाइडलाइंस है, वो होंगी। वहीं तक अपने आप को लिमिट करके रखना है, लिमिट करके चलना है और समझना है कि कमीशन आपको किस चीज़ के लिए ले रहा है। It is taking you for serving the people, और वो चीज़ आपके आंसर्स में रिफ्लेक्ट होनी चाहिए। तो मैम यहाँ से ये जो ये सेशन है, यहाँ पे जितने लोग जुड़े हुए हैं, इसका एक पर्पस और भी है, और वहीं से हम अपने नेक्स्ट उस पे सेगमेंट में पहुंचे जो कि इंटरव्यू वाला है। तो साथियों, जो आपका ये जो ज्ञानवानी सेशन होता है, इसका एक पर्पस ये भी रहता है, आप टॉपर्स को देखो, उनकी बॉडी लैंग्वेज देखिए, वो किस तरीके से बात करते हैं, किस तरीके से अपने थॉट्स को प्रोसेस करते हैं, ये सारी चीज़ें देखिए। तो मैम जो एक इंटरव्यू वाला फेज रहता है, इसको क्या सरप्राइज के लिए छोड़ देना चाहिए क्या? प्रीलिम्स हो गया, मेंस हो गया, अब जाके मैं दिखाऊंगा, मतलब मैंने थ्री इडियट्स देखी थी, मैं जाके जो मेरे मन में है तीन चार साल का जो मैंने भर के रखा हुआ है, मैं जाके बोल दूंगा टेबल पे और वो जो है धमाकेदार नंबर दे देंगे। क्या ऐसा होता है?
देखिए, जब आप, जब आपने ये सोच लिया है, जिस दिन आपने सोच लिया है कि आपको इस एग्जाम की प्रिपरेशन करनी है, उस दिन से ही आपकी इंटरव्यू की प्रिपरेशन शुरू हो गई है। क्योंकि जब आप प्रीलिम्स के लिए पढ़ते हैं या आप मेंस के लिए पढ़ते हैं तो आप इंफॉर्मेशन तो कलेक्ट कर ही रहे हैं, तो आपका नॉर्मली भी आपका एक पर्सनालिटी डेवलपमेंट हो रहा है। दो तरह से पर्सनालिटी डेवलपमेंट होता है, एक इंटेलेक्चुअल लेवल पे होता है और एक आपका जो फिजिकल, जो आपका एक एटिकेट्स हैं या फिर आपका जो अपीयरेंस है उसके बेसिस पे होता है। तो जो वो बेस है वो तो आपका प्रिपेयर हो रहा है, क्योंकि जब जब हम मेंस में आंसर लिखते हैं तो हमें मेंस में आंसर लिखने के लिए सेवन मिनट्स और टेन मिनट्स का टाइम होता है, जिसमें हमें एट और ट्वेल्व मार्क्स का आंसर लिखना होता है। इंटरव्यू को मैं ऐसे देखती हूँ कि जब आपसे कोई वो ऐसा क्वेश्चन पूछ रहे हैं तो वो आपका एक, वो भी आपका एक मेंस का आंसर है जो कि आपको एक मिनट में आंसर करना है, वो भी ओरली आंसर करना है। तो जब आपको एक कॉन्सेप्चुअल क्लैरिटी होती है, आपको इश्यूज के बारे में पता होता है, तो आप उसको उस तरह से प्रेजेंट कर सकते हैं। लास्ट के जब इंटरव्यू का जो जो वो जो एक पंद्रह दिन का या एक महीने का टाइम होता है, उसमें कुछ एक दो मॉक सेशंस दे के सिर्फ आप ये कर सकते हैं कि जो एक हेजिटेशन है आपके अंदर, या फिर क्योंकि कभी आपने वो वैसे बोर्ड को फेस नहीं किया है तो उसकी प्रैक्टिस हो सकती है। लेकिन ओवरऑल जो इंटरव्यू की प्रिपरेशन होती है वो तो थ्रू आउट आपके प्रिपरेशन के टाइम पे ही होती है, और आपको जितनी ज़्यादा क्लैरिटी रहेगी उतनी क्लैरिटी के साथ आप पैनल को फेस करेंगे, उनको क्वेश्चंस को उनके फेस करेंगे, तो वो मुझे लगता है कि वो बहुत इंटीग्रेटेड एक अप्रोच है।
थ्रू। तो साथियों यहीं से मतलब इंटरव्यू के लिए आपको अभी से लग जाना है अपनी बॉडी लैंग्वेज पे, आप किस तरीके से अपने थॉट्स को प्रेजेंट करते हो, आप किस तरीके से बोलते हो, जो आपकी कम्युनिकेशन स्किल्स हैं ये भी एक या दो दिन में आप नहीं सुधार सकते हो, यदि बेहतर है तो इसे और अच्छा बना सकते हो। और इंटरव्यू के लिए भी जैसा मैम ने कहा, वो एक मेंस का आंसर ही होता है जिसको आपको एक मिनट में बोलना है, जहाँ पे आपका नॉलेज से ज़्यादा आपका कॉन्फिडेंस चेक होगा, आपका कन्विक्शन चेक होगा और आपकी इंटीग्रिटी चेक होगी। जो चीज़ आप बोल रहे हो क्या चीज़ वो आप मानते भी हो या नहीं मानते हो। तो ये सारी चीज़ें इंटरव्यू के लिए आपको हेल्प करेंगी। और ऐसे ज्ञानवानी सेशंस हम और भी करवाते जाएंगे जहाँ पे अलग-अलग टॉपर्स आएंगे, आपको अलग-अलग टाइप्स की टिप्स देंगे। तो मैम मुझे लगता है कि अब हम स्टूडेंट्स के जो है थोड़े क्वेश्चंस ले लेते हैं, और आप में से जिन जिनको क्वेश्चंस हैं आप प्लीज़ अपना जो है ऑप्शन है वहाँ पे हैंड रेज करने का, आप उसको कर सकते हैं और हम लोग आपके क्वेश्चंस ले लेंगे। शुभम, कुछ कॉमन क्वेश्चंस हैं हमारे पास?
लाइक लैंग्वेज कैसे सेलेक्ट करें, किस लैंग्वेज, इंग्लिश और हिंदी।
ठीक है, तो मैम एक बेसिक सा क्वेश्चन है, किस लैंग्वेज में इस पेपर को दिया जाए, उसका सिलेक्शन कैसे करें, इंग्लिश में करें, हिंदी में करें? क्योंकि काफ़ी बार ऐसे होते हैं कि स्कूलिंग जो है हिंदी में होती है, फिर ग्रेजुएशन में इंग्लिश पढ़ते हैं और ग्रेजुएशन के बाद जब पेपर देने आते हैं तो कंफ्यूज रहते हैं, क्या किया जाए?
देखिए, जो भी स्कूलिंग आपकी किसी भी लैंग्वेज में हुई हो, लेकिन मोस्टली जो ऐसे जब आप ग्रेजुएशन में आते हैं तो मोस्टली मैं देखती हूँ कि आप जो ग्रेजुएशन में आप अपना सब्जेक्ट पढ़ते हैं तो most of the time English में पढ़ते हैं, तो उससे वो तीन साल में आपका जो एक लैंग्वेज है, इंग्लिश की लैंग्वेज में है, वो थोड़ी इम्प्रूव होती है। अब अब हमें ये जो एग्ज़ाम है वो उसको किस लैंग्वेज में परस्यू करना चाहिए। हिंदी तो देखिए हमारी मदर टंग है, तो हम सब फ्लुएंट होते हैं हिंदी बोलने में, लेकिन जब हिंदी लिखने की बात आती है तो क्या हम उसको ग्रामेटिकली सही लिख सकते हैं, या फिर क्या हम उसको उसको उस स्पीड से लिख सकते हैं, क्योंकि स्कूल में कभी पढ़ी थी, अब शायद वो उतनी फ्लुएंसी नहीं है।
नहीं।
दूसरा एक फैक्टर ये देखना चाहिए कि अगर आपकी जो लैंग्वेज है इंग्लिश, अगर आपकी जो लैंग्वेज है वो अगर थोड़ी बहुत मतलब बेसिक है, अगर आपकी लैंग्वेज अगर थोड़ा बहुत भी आप ठीक से लिख लेते हो उसको, तो एक फ़ायदा ये होता है इंग्लिश में करने का कि आपको जो उसका मटेरियल है वो बहुत इजीली अवेलेबल हो जाता है। अगर हम न्यूज़पेपर की भी बात करें तो जो इंग्लिश में न्यूज़पेपर्स, इंडियन एक्सप्रेस या फिर हिंदू या फिर जो भी कन्वेंशनल जो बुक्स हैं, कोचिंग का जो मटेरियल है वो काफ़ी इजीली अवेलेबल हो जाता है।
हम्म हम्म।
तो मुझे लगता है कि मीडियम ऐसा चूज़ करना चाहिए जिसमें आपको बहुत इजीली आपको सोर्सेज अवेलेबल हो जाएं और जिस पे आप परस्यू कर पाओ।
और साथियों, लैंग्वेज जब आप चूज कर रहे हो तो लैंग्वेज का पर्पस समझिए। लैंग्वेज का पर्पस है कम्युनिकेशन। आप अपने आइडियाज को जिस भी लैंग्वेज में बेहतर तरीके से लिख सकते हैं, समझा सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं, आपकी लैंग्वेज वो होनी चाहिए, ना कि कोई पीयर प्रेशर हो कि बाकी सब लोग फला फला लैंग्वेज लिख रहे हैं, मैं इसमें कंफर्टेबल हूँ, मैं भी ले लेता हूँ। ना तो पीयर प्रेशर हो, ना ही किसी की देखा देखी हो। आप जिस लैंग्वेज में फ्लुएंट हैं, आप बेहतर तरीके से सोच सकते हैं। दोनों चीज इसमें आती है, आप किस भाषा में बेहतर ढंग से सोच सकते हैं और किस भाषा को आप बेहतर ढंग से पेपर पे लिख सकते हैं, वो वाले आप क्वेश्चन, वो लैंग्वेज आप चूज कर सकते हैं। तो क्वेश्चंस ले लेते हैं। शुभम, प्रशांत का पहला क्वेश्चन ले लेते हैं। प्रशांत, आप क्वेश्चन पूछ सकते हो।
हेलो मैम, एक्चुअली मेरा क्वेश्चन ये है कि आपने बोला कि मैंने सिक्सटीन टाइम लक्ष्मीकांत पढ़ा, तो मैं ये जानना चाह
प्रशांत, आपकी आवाज नहीं आ रही, थोड़ा लाउड बोलिए।
एक्चुअली मेरा क्वेश्चन ये है, आवाज आ रहा है सर आपको?
यस यस प्रशांत।
मेरा क्वेश्चन ये है, आपने बोला मैम कि मैंने सिक्सटीन टाइम लक्ष्मीकांत पढ़ा, तो मैं ये जानना चाहता हूँ कि जो उसमें टॉपिक थे उस पर आपने किस तरह से उनको जल्दी से जल्दी कंप्लीट करने के लिए कौन से कौन से सहारा लिया और किस तरह से आपने अपनी नॉलेज को इम्प्रूवमेंट किया।
देखिए, जब मैंने लक्ष्मीकांत को पढ़ना शुरू किया था तो स्टार्टिंग में ही मैं पहले उसमें जो फर्स्ट पेज है तो उसमें मैं नोट डाउन कर लेती थी कि अच्छा ये मैं पहली बार पढ़ने जा रही हूँ। तो मैं पहले से ही डिसाइड कर लेती थी कि नेक्स्ट जो भी एट डेज हैं या फिर नेक्स्ट वीक में मुझे थोड़ा थोड़ा करके इसको कंप्लीट करना है। उससे क्या होगा कि अब आपको उसको प्रायोरिटाइज करना है कि कौन से टॉपिक्स आप पहले चूज करेंगे। तो जैसे कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक्स होते हैं, फंडामेंटल राइट्स है, फंडामेंटल जो आपके डीपीएसपीज हैं, या फिर आप पार्लियामेंट वाला जो चैप्टर है वो आपके प्रीलिम्स और मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से दोनों के लिए इंपॉर्टेंट होता है। तो पहले आप कोशिश करें कि वो वाले टॉपिक्स उठा लें जो कि आपको ज़्यादा, जिनका वेटेज ज़्यादा है या फिर जिन जो पीवाईक्यूज में बार बार पूछ रहे हैं। बाद में फिर आप जब आपका एक बार वो वाला पार्ट फिनिश हो जाए तो जो आपके जो रेसिडुअल जो टॉपिक्स बच गए हैं बाद के, जो इलेक्शन के जो इलेक्शन रिफॉर्म्स हैं या फिर ऐसे टॉपिक्स हैं जो कि जिनको आप बहुत ज़्यादा फोकस होके नहीं भी पढ़ेंगे तो आपका काम बन जाएगा। तो ऐसे करके आपको प्रायोरिटाइज करना है जितनी बार भी आप पढ़ेंगे अपनी बुक को।
शुभम, मंजू मिश्रा का क्वेश्चन ले लेते हैं।
Good afternoon ma'am. Ma'am मेरा क्वेश्चन है कि मैं ऑलरेडी जॉब में हूँ और इसके पहले मैंने प्रिपरेशन किया था, जे का इंटरव्यू दिया है दो दो, एमपी और यूपी, यूपी एपीओ का भी दो बार इंटरव्यू दिया है, लेकिन मैं मेरा कहीं सिलेक्शन ना होने के कारण मैं कभी तीन चार साल से बिल्कुल पढ़ाई से दूर हो गई थी, तो थोड़ा डिप्रेशन में भी थी। अभी मैं studyiq से मिलके यहाँ कोर्स परचेज करके फिर से लगी हूँ, तो ऐसे लग रहा है कि सब कुछ आ, आता भी है और बिल्कुल कुछ भी नहीं आता, तो बड़ा कंफ्यूजन स्थिति है मैम। मैं टाइम टेबल को भी थोड़ा सा सेट करने में मुझे प्रॉब्लम आ रही है कि मैं टाइम टेबल कब सेट करूँ, क्योंकि घर पे एक बच्ची भी है, स्कूल में ज्यादा टाइम बीतता है, तो थोड़ा मेरी हेल्प करिए मैम।
देखिए, आपका शेड्यूल जैसे आप बता रही हैं काफ़ी बिजी रहता है, तो उसमें कोशिश करें कि जिस जो भी टाइम आपको मिल रहा है, सुबह के टाइम में या फिर दोपहर में, कभी भी आपको टाइम मिल रहा है, आप थोड़े थोड़े बिट बाय बिट थोड़ा थोड़ा उसको करने की कोशिश करें। और जैसे कि आप कह रही हैं कि आपने काफ़ी कुछ ऑलरेडी कवर कर लिया है, काफ़ी कुछ आपने पढ़ लिया है पहले ही, तो कोशिश ये करें कि पहले तो आप ये देखें, आप ये एनालाइज करें कि आपको कौन से स्टेज में प्रॉब्लम आ रही है ज़्यादा आपको। जैसे कि आपने कहा कि आपका आपने इंटरव्यू दिया है लेकिन आपका फाइनल लिस्ट में नहीं आया, इसका मतलब है कि क्योंकि जब भी जो एग्ज़ाम होता है उसमें मेंस का वेटेज काफ़ी ज़्यादा होता है, क्योंकि इंटरव्यू तो हंड्रेड मार्क्स का ही है सिर्फ।
जी।
तो कोशिश ये करें कि ये देखें कि आप अपना जो मेंस वाला पार्ट है जो आप लिख रही हैं तो उसको आप कैसे ज़्यादा से ज़्यादा इम्प्रूव कर पा रही हैं, आप आपकी जो इन्फॉर्मेशन है वो कैसे आप यूज़ कर रही हैं। जैसे आपको टाइम मिलता है, आधे घंटे का टाइम मिल रहा है जैसे, तो कोशिश करें कि दो तीन आंसर की प्रैक्टिस कर लें कभी। तो इस तरह से आप उसको उसको अपने टाइम के हिसाब से स्ट्रैटेजाइज कर सकती हैं।
मैम जो मेरी अभी प्रॉब्लम है, आप एज की वजह से आज मैं नहीं बता सकती, लेकिन मुझे ऐसे लगता है ना जैसे सब कुछ आ भी रहा है अभी, जैसे मैं इकोनॉमिक्स पढ़ रही हूँ studyiq से लेके, तो ऐसे लगता है कि सब कुछ जाना पहचाना है और क्लास खत्म होते ही लगता है नहीं कुछ नहीं आता मुझे। ये कंफ्यूजन की स्थिति मेरी मैम बहुत ज्यादा है।
देखिए ये तो प्रॉब्लम, ये तो एग्जाम के टाइम तक भी आपको ये वाली कंफ्यूजन रहेगी कि मतलब ये वाली चीज़ है ना कि आपको आ भी रहा है और नहीं भी आ रहा है, तो ये तो जब आप एग्जाम लिखने बैठेंगी तब भी आपको ये वाली फीलिंग आती रहेगी। लेकिन बस ये आप जो भी आप पढ़ रही हैं या फिर जैसे भी आप कर रही हैं, तो आपको ये अपना खुद पे कॉन्फिडेंस आपको बहुत रखना ज़रूरी है कि जो आप कर रही हैं, आप नोट्स जो हैं, जो studyiq का मटेरियल है, या फिर कैसे कैसे कम टाइम में आप ज़्यादा से ज़्यादा अपने आप को अच्छे से प्रेजेंट कर सकती हैं, ये आप कोशिश करें, क्योंकि टाइम की आपके पास कमी है वो मैं समझ पा रही हूँ।
हम्म। तो फरहीन मैम कुल मिला के टाइम की कमी है, बट ये है कि यदि मैम ने इंटरव्यू तक दिया हुआ है तो इनको आइडिया है आपको क्या क्या करना है। तो आपको ऐसा मैम कितनी बार भी पढ़ लो ना मंजू मैम, वो सबको एक जैसा ही लगता है, कुछ नहीं पढ़ा है। वो जब आप पेपर देने जाओगे ना तो आपको सारी चीजें याद आ जाएंगी। जो आप दो पेपर दिए हो ना, आप इसीलिए दिए हो क्योंकि आपको चीजें आती हैं। तो प्रॉब्लम हमेशा रहेगी, ऐसा लगेगा कुछ भी नहीं हुआ है, बट अल्टीमेटली सब कुछ एग्जाम वाले दिन पे आपको चीजें याद आ जाएंगी। शुभम, अंकिता गौतम का क्वेश्चन ले लेते हैं। शुभम क्वेश्चन के बाद म्यूट कर दीजिएगा, वो नॉइज आती है। आ, मंजू मैम के बगल में जो है।
उनको बोलिएगा खुद को अनम्यूट करें। हाँ, हो गया।
Hello, am I audible?
Yes Ankita.
Yes, so ma'am, I wanted to ask कि हम मेंस का इंटीग्रेटेड प्रैक्टिस कैसे करें और जो भी हम पढ़ते हैं उसको रिवाइज कैसे करें। मतलब जैसे वो जो करंट अफेयर्स हम जुलाई में पढ़ रहे थे या प्रीवियसली जो भी हम पढ़ रहे हैं तो उसको स्ट्रैटेजिकली हम रिवाइज कैसे करें?
देखिए आप जो भी जो भी करंट अफेयर आप पढ़ रही हैं, सपोज आपने अभी आपको मई में एग्जाम देना है और आपने जुलाई से शुरू किया है अपना करंट अफेयर पढ़ना, तो अगर आप हार्ड कॉपी पढ़ रही हैं या सॉफ्ट कॉपी अगर आप पढ़ रही हैं, तो जब आप एक रीडिंग आपने कर ली है तो उसके बाद आप ये देख, कभी ऐसा होता है जब हम पहली रीडिंग करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा हम मार्क कर लेते हैं अपने बुकलेट में, फिर जब आप सेकंड रीडिंग में करते हैं तो आपको लगता है कि ये तो ऑब्वियस चीज़ है, ये तो मैं मुझे याद है। तो धीरे धीरे करके ना जब आप मल्टीपल, जब आप करंट अफेयर की मल्टीपल रीडिंग्स करते हैं, जैसे कि मैं एग्जाम से पहले मैं कोशिश करती हूँ एग्जाम से जब दो महीने रह गए हैं उन दो महीनों में एटलीस्ट मेरी सारी करंट अफेयर की तीन रीडिंग्स हो जाएं। तो उसके लिए जब मैं पहली रीडिंग करती हूँ तो मैं थोड़ा ज़्यादा पोर्शन में हाईलाइट करूँगी जो मुझे याद नहीं है। नेक्स्ट टाइम में मैं जब रीडिंग करूँगी तो मैं थोड़ा सा उसको और प्रिसाइज करने की कोशिश करती हूँ। और जब लास्ट की जो मुझे रीडिंग करनी है उसमें मैं ये देखती हूँ कि वो जो कीवर्ड है एक, किसी भी इंफॉर्मेशन, जो भी करंट अफेयर है उसका जो कीवर्ड है वो मुझे पता होना चाहिए कि अगर मुझे ये पता है तो मुझे उसके पीछे की सारी इन्फॉर्मेशन याद आ जाएगी। तो उसके लिए मल्टीपल रिविजन्स और बहुत जल्दी जल्दी, क्योंकि जब हम टाइम लेते हैं, जब हम बहुत स्लो रिविजन करते हैं तो वो एक पॉइंट के बाद हम सब कुछ भूल जाते हैं।
भूल जाओ।
ज़रूरी ये है कि आप बार बार बहुत जल्दी जल्दी रिवाइज करें, तो उससे आपको एग्जाम के टाइम तक भी सारी चीज़ें याद रहेंगी।
ठीक है आदित्य, आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हो। मैम की Rank 14 थी तो कोई एक अच्छा सा क्वेश्चन हो जाए जिससे आपको भी हेल्प हो और बाकी सबको हेल्प हो। Aditya Chauhan,
Uh, hi, ma'am. Uh, good afternoon. Good afternoon, sir.
good afternoon.
Uh, yeah. So, sir, actually, uh, my question is regarding time management, since I am actually a working professional. So I have a job from 10 to 10 to 6, and then I, I uh, sit for this, uh, like I have this, uh, like everyday coaching in the evening, and then I, uh, do personal studies, and again in the morning, uh, I, I, I do, I go for like this newspaper reading and all these things. So, uh, my first question is regarding the time management, like how can I, uh, optimize, uh, my time for further studies? And second question is regarding like, which is almost resembling the Ankita's question, uh, like, uh, how to, uh, revise our previous, uh, subjects. Like Ankita is asked for the current affairs, but I am asking for the polity, and, uh, like we, we, we are done with the polity, we are done with the, uh, modern history. So how to, uh, like in further course, how to revise these questions on, on time to time basis so that we could not, uh, like forget tho-, forget those things, uh, from the schedule. Yeah.
देखिए, इसमें सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम आती है वो क्या आती है कि जब हम किसी भी बुक को पढ़ रहे हैं या फिर हम उसको रिवाइज करने के लिए बैठे हैं तो होता क्या है कि किसी एक पॉइंट पे we just get stuck, और फिर हम सोचते हैं कि जब हमें ये समझ में आ जाएगा तो ही हम आगे बढ़ेंगे।
हम्म, चीज
तो वो वाली मुझे लगता है कि जब ये चीज़ करते हैं, जब हम एक जगह दो जगह स्टक हो जाते हैं तो वो हमारे रिवीजन में भी टाइम टेकिंग वो प्रोसेस हो जाता है और फिर वो हमारा इफेक्टिवली टाइम मैनेजमेंट भी नहीं हो पाता है। तो बहुत स्ट्रिक्टली आपको एक टाइम डिसाइड करना है कि अच्छा ठीक है, मुझे ये बुक पढ़नी है, ये मुझे रिवाइज करनी है, तो नेक्स्ट थ्री डेज में जैसे जैसे मैं, जैसे कि अ, मैंने पहले भी अभी बात की थी कि मैंने लक्ष्मीकांत को इतने बार पढ़ा है। जब मैंने पहली बार लक्ष्मीकांत पढ़ी थी तो शायद मैंने वन वीक का टाइम लिया था, लेकिन जब मैंने नेक्स्ट सब्सिक्वेंट जब मैंने रीडिंग्स की तो एक पॉइंट ऐसा भी आता है कि जब लक्ष्मीकांत को आप छह घंटे में भी रिवाइज कर सकते हो।
उसमें ज्यादा टाइम लगा। हम्म, हम खत्म कर सकते हैं,
तो इसीलिए आपको बार बार जहां पे भी आप स्टक हो रहे हो ना, you have to move on, ये सोच के कि जब नेक्स्ट रीडिंग होगी तो मैं इसको देख लूंगा या मैं इसको देख लूंगी।
तो move on तो देखिए।
तो वो कर, ऐसा अगर आप करते हो तो आपका टाइम मैनेजमेंट भी होता है, और आप बार बार जब आप रिवाइज करते हो कोई भी चीज़ तो आपको ज़्यादा समझ में आती है और पिछले वाले रिवीजन के कंपैरिजन में आपको और ज़्यादा याद रहती है वो चीज़ें।
तो इसी में मैम अगर आपका परमिशन है तो मैं दो चीज ऐड कर देता हूँ आदित्य के क्वेश्चन के लिए। आदित्य, आपने पूछा था कि आप एक वर्किंग प्रोफेशनल हो, टाइम कैसे निकालें।
तो आदित्य, इसमें ऐसा है कि देख लो, जैसे जो लोग फुल टाइम भी करते हैं तैयारी, आ, उसमें भी कई बार ऐसा होता है कि एफिशिएंसी नहीं रहती है। मतलब ऐसा लगता तो है कि दिन भर पढ़ रहे हैं, बट not necessarily कि वो पूरे दिन भर पढ़ रहे हैं। तो इस चीज़ को, जो मेंटल ब्लॉक है, इसको मन से निकाल दीजिए कि अगर वर्किंग प्रोफेशनल हैं तो उतना टाइम नहीं मिल पा रहा है। एक ऑप्टिमम टाइम होता है जो आपको स्ट्रगल करके, फाइट करके निकालना होगा, और उस टाइम को आपको इंश्योर करना होगा कि वहाँ पे आपकी मैक्सिमम एफिशिएंसी आए। और दूसरी चीज़ है, मान लेते हैं कि यदि आपकी जॉब बहुत हेक्टिक है तो चैलेंज आपके लिए थोड़ा ज़्यादा रहेगा, बट ये है कि आपको फिर अपने काम वाले टाइम में से मोमेंट्स चुराने पड़ेंगे, जहाँ पे इस ब्रेक में थोड़ा न्यूज़पेपर में देख लिया या करंट अफेयर्स का कुछ देख लिया, अगले ब्रेक में थोड़ा क्वेश्चंस देख लिया, आपको इस तरीके की फाइट करनी पड़ेगी। और जो एक बेसिक क्वेश्चन जैसा अंकिता का भी था, आदित्य का भी था, कि that is on revision, और उसको मैम ने ही बताया कि किसी चीज़ पे स्टक मत करो, मूव ऑन कर जाओ, तो ये इंश्योर करेगा कि आप मल्टीपल रीडिंग्स कर ले रहे हो। और इसी से रिलेटेड दूसरी चीज़ है, जो आपका रिवीजन है, it needs to be spaced out. इसका क्या मतलब है कि जो चीज़ आप आज पढ़ रहे हो उसको इंश्योर करो कि 21 दिन बाद, 3 हफ्ते बाद या महीने के अंत में आके फिर से एक बार तो कम से कम टच कर लो, क्योंकि एक महीने बाद जो है, जो मेमोरी है वो डिके करने लग जाती है, भूलना स्टार्ट हो जाता है। अगर आपने उसको बीच में देख ही लिया तो भी वो आपको रिटेन रखेगा। कम से कम महीने में एक बार जो पिछला पढ़ा हुआ है उसको तो देखना है ही है। और दूसरी स्ट्रेटेजी इसमें जो लोग कह रहे हैं कि जो प्रॉब्लम्स आ रही हैं, आ, जो पहले किया हुआ है, तो उसमें यह है कि आपको, जैसा मैम ने कहा, लक्ष्मीकांत जब मैम ने पहली बार पढ़ी थी और जब मल्टीपल रिविजन्स में पढ़ी उसमें टाइम सेम नहीं लगा था, पढ़ने में बहुत अंतर था। तो उसमें आप क्या कर सकते हो, जो आपके आगे के रिविजन है उसमें आप पन्ने पलट सकते हो, मतलब कि जस्ट खोल के देख लिया क्या है, उससे भी चीजें जो है आपके दिमाग में छपती चली जाएंगी और आपका रिवीजन होता चला जाएगा। वर्ड टू वर्ड नहीं पढ़ना है, यदि कोई चीज आपने एक हफ्ते पहले पढ़ी है, एक हफ्ते बाद आप जस्ट पेजेस टर्न कर लीजिए, वो चीज आपको याद होती चली जाएगी। एक, अ, शुभम लास्ट क्वेश्चन लेंगे, तरुमा का ले लेते हैं लास्ट, लास्ट क्वेश्चन, और, अ, इसके बाद तरुमा के बगल में भी उन्होंने भी काफी टाइम से वो है, तो वो एक उनका भी ले लीजिएगा। दो क्वेश्चन और ले लेंगे। तरुमा, आप अपना क्वेश्चन पूछ सकते हैं, प्लीज पूछिए।
Uh, good afternoon, ma'am. Uh, ma'am, my question is that uh, my attempt is in 2025. So, ma'am, I'm a complete beginner for the UPPCS preparation. So, ma'am, like w- I have started with economy, and as you told earlier that, uh, you know, you need to integrate your mains and prelims preparation both. So, ma'am, my question is that the problem which I'm currently facing is that how to integrate. Suppose if I'm uh, studying economy currently, So there are certain topics which are prelim specific. But if we look at the main syllabus, it says economy and agriculture. So ma'am, there are topics like, uh, planning, resource mobilization, economic growth development. Then there are, uh, e-technology aid to farmers. So ma'am, what can we do? Like exactly, if we study for prelims, then it then the topics are different from the topics mentioned in the main syllabus. So ma'am, my question is how to integrate, uh, the preparation of pre and main subject wise, so that we can, uh, move, uh, you know, in a comprehensive manner in our preparation.
First of all, Taroma, this is very like, uh, like a surprise to me that you have started with economy and, uh, U P P, UPPSC के लिए economy, uh, yes, yes, हाँ, that, uh, that can be a point, but, uh, जब भी हम मतलब as a beginner जब हम prepare करते हैं तो जनरली हम वो वाले टॉपिक्स पहले चूज करते हैं जिसमें हमें दोनों में मेंस और प्रीलिम्स में दोनों में हेल्प हो जाए।
मे बी उनका ग्रेज-, ग्रेजुएशन बेस हो या कुछ उस इंटरेस्ट बेस हो। hmm.
और अगर आप सिर्फ UPPSC के लिए प्रिपेयर कर रही हैं तो उसके लिए इकोनॉमी का जो वेटेज है, जो मेरे हिसाब से वो उतना ज़्यादा नहीं है जो बेसिक इकोनॉमी है। Yes, economy covers, uh, some different, uh, like topics also, like economy में फिर आप इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं या फिर आप इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, इन्वेस्टमेंट मॉडल्स की बात करते हैं, एग्रीकल्चर की बात करते हैं, तो वो मेंस पॉइंट ऑफ व्यू से इम्पोर्टेंट है। Uh, लेकिन, uh, इकोनॉमी के लिए अगर आपको, uh, क्योंकि economy is not very much static, economy is very much, current affairs oriented, बहुत ज़्यादा आपको अपडेटेड रहना है इकोनॉमी में।
Yes, yes, very correct.
तो कोशिश करें कि यस, इकोनॉमी में आप थोड़ा सा, कभी-कभी ऐसा होता है हमारा प्रीलिम्स और मेंस का जो सिलेबस है वो ओवरलैप नहीं होता है, तो अगर आप 25 का अटेम्प्ट देने जा रही हैं तो कोशिश ये करें कि पहले वो वाले टॉपिक्स को कवर करने की कोशिश करें जिसमें आप दोनों में इंटीग्रेट कर सकती हैं या फिर जो ओवरलैपिंग जो टॉपिक्स हैं, तो उससे क्या होगा कि आपको एक सेंस ऑफ ये फीलिंग ये रहेगी कि हाँ आपकी प्रिपरेशन मतलब एक डायरेक्शन में जा रही है, क्योंकि इकोनॉमी आपने एक बार पढ़ा, then you will have to again and again like keep yourself updated, तो आपको लगेगा कि मैंने पढ़ भी लिया है लेकिन अभी तो कुछ भी हुआ नहीं है।
Yes. कुछ
तो कोशिश ये करें कि पहले जो स्टैटिक वाला पार्ट है वो करने की कोशिश करें and keep track on newspaper for economy as well.
नहीं। Taruma, इसमें आपका 25 में अटेम्प्ट है ना, तो इसमें एक चीज रहती है कनेक्टिंग द डॉट्स। जब आप मल्टीपल चीजें पढ़ लोगे ना एक बारी, तो आपको खुद ब खुद जो उनके इंटरलिंकेजेस हैं, जो उनके कनेक्शंस हैं, वो थोड़े टाइम बाद आपको खुद भी पता चलने लगेंगे कि इकोनॉमी से मैंने ये पढ़ा है, ये यहाँ यहाँ पे। आ, शुभम, एक लास्ट क्वेश्चन लेंगे जो तरुमा के साइड में, उनका ले लीजिएगा, फिर चलते हैं हम लोग।
अभी अभी।
रियलमी, आप अपना क्वेश्चन ले सकते हैं, आपका असली नाम तो नहीं है, रियलमी पे आपका असली नाम नहीं आ रहा है, बट जो भी आपका नाम है आप अपना क्वेश्चन ले लीजिए। अनम्यूट कर लीजिए पहले।
Hi sir, sir good evening sir.
Good evening, afternoon है अभी तो।
Actually sir actually मेरे sorry sir actually sir actually problem ये है, जैसे मैं क्या है कि डिफेंस में जॉब करता हूँ सर, मैं एयरफोर्स में।
हाँ
और सर मेरे साथ टाइम बाउंडेशन बहुत ज़्यादा रहती है। एंड सर मैं लास्ट ईयर मेरा प्रीलिम्स क्लियर हो चुका था और उस टाइम मेरा क्या एक्चुअली मेंस नहीं दे पाया था because suddenly problem हो गई थी, तो मैं लद्दाख चला गया था। तो सर अभी जैसे मैंने क्या रीडिंग में जैसे मैंने अप्रोक्स फिफ्टीन टाइम्स मैंने लक्ष्मीकांत है ये मैंने रीडिंग कर रखी है, जैसे हिस्ट्री है मेरा सर, बट मेरे साथ अभी प्रॉब्लम क्या हो रही है, मैंने अभी जैसे बैच ज्वाइन किया studyiq का, तो मेरे माइंड में इतना ज्यादा भर गया है कि मैं जब आंसर राइटिंग करना स्टार्ट किया हूँ तो मैं ये लिखता हूँ, सोचता हूँ कि मैं कैसे लिखूँ और क्या लिखूँ, तो ये समझ में नहीं आ रही कि मैं कैसे स्टार्टिंग करूँ। जैसे सर ने मेरे जो मेंटर है उन्होंने मेरे को बताया कि जब अटेम्प्ट करना है, जैसे आपने इंट्रोडक्शन लिख दिया, उसके बाद जब उसको पॉइंट वाइज डिवाइड करा हेडिंग देके, तो मैं वहां वो नहीं दे पाता। तो सर इसके रिगार्डिंग में
देखिए, आपको शायद प्रॉब्लम ये, प्रॉब्लम आपको ये आ रही है कि आपके पास इंफॉर्मेशन बहुत ज़्यादा है, लेकिन जब आप लिखने बैठते हैं तो आपको समझ में नहीं आ रहा है कि इसमें मुझे क्या लिखना चाहिए, क्या नहीं लिखना चाहिए।
जी मैम।
तो उसके लिए आप एक तो ये कर सकते हैं कि जब भी आप आंसर राइटिंग कर रहे हैं, जब भी आपको कोई भी आंसर लिखना है, तो आप अपनी इंफॉर्मेशन को सब हेडिंग्स में क्लासिफाई कर सकते हैं। छोटे छोटे सब हेडिंग्स हैं और एक सब हेडिंग के अंदर आप एक पॉइंटर या दो पॉइंटर करेंगे तो आपकी ज़्यादा से ज़्यादा आप इंफॉर्मेशन भी कवर कर पाएंगे और आपको एक बहुत सेटिस्फैक्ट्री एक आप आंसर भी लिख सकते हैं उसमें। और अगर और आपको ये देखना है, सबसे पहले जो भी क्वेश्चन पूछा है, इंफॉर्मेशन होती है, एक जनरल इंफॉर्मेशन होती है। जब आप आंसर लिखने बैठते हैं तो वो कभी ये भी होता है कि बहुत स्पेसिफिक क्वेश्चन पूछ रहा है। कोशिश ये करें कि वो जो क्वेश्चन की जो डिमांड है वो आप मीट करें। ज़रूरी नहीं है कि आप किसी भी आंसर में आपको अगर दस पॉइंट्स आते हैं तो आप दस के दस ही लिखें। आपको उसमें से जो पॉइंट्स हैं वो प्रायोरिटाइज करने पड़ेंगे। तो प्रायोरिटाइज करने के लिए कभी-कभी ऐसा भी होता है कि पॉइंट्स वो सेम है, सिमिलर टाइप के पॉइंट्स हैं, आपने उस बहुत ज़्यादा क्योंकि मल्टीपल तरह से पढ़ रखा है तो आपको दो तीन पॉइंट्स हैं वो सेम लग रहे हैं। कोशिश ये करें कि जो आपके पांच पॉइंट्स आप लिख रहे हैं वो थोड़े डाइवर्सिफाइड हों, ताकि आपका आंसर थोड़ा सा अलग, एक डिफरेंट, बहुत सारे पर्सपेक्टिव कवर हो जाएं और उसमें आपके जो अच्छे पॉइंट्स हैं जिनको आपको प्रायोरिटाइज करना चाहिए, दस में से अगर आप पांच पॉइंट भी लिखेंगे तो भी आपका आंसर उतना ही इफेक्टिव और उतना ही अच्छा दिखेगा।
और इसी में मैम आ, कहते हैं ना वो करत करत अभ्यास के जड़मति हो सुजान, रस्सी आवत जाते सिल पर परत निशान। तो आप प्रैक्टिस करते रहिए, आपका जो आंसर है बहुत बेहतर हो जाएगा। और आ, मैम अंत में I think जो डाइवर्सिटी हमको यहाँ पे देखने को मिली है, दो टाइम इंटरव्यू अपीयर्ड स्टूडेंट या उनको टीचर कह लीजिए, हमारे आर्मी में ये हमें सर्व कर रहे हैं, we are grateful to him. और जो हमारे स्टूडेंट है जो अभी 2025 में देंगी, आ, तो मैम आ, आपको कैसा लगा ये इंटरेक्शन, आपकी साइड से कैसा रहा हमारे स्टूडेंट से इंटरेक्ट करके?
बहुत बहुत अच्छा, एक बहुत in terms of diversity of like aspirants, ये बहुत अच्छा लगता है मुझे ये देख के। स्पेशली बहुत ज़्यादा विमेन कैंडिडेट्स भी मुझे यहाँ सामने दिख रही हैं, तो मुझे इनफैक्ट ज़्यादा दिखे हैं, विमेन कैंडिडेट्स भी ज़्यादा सामने आ रहे हैं, तो वो बहुत खुशी की बात है कि ज़्यादा से ज़्यादा एस्पिरेंट्स एनकरेज हो रहे हैं।
ज़्यादा दिखे, इनफैक्ट वो ज़्यादा दिखे, हाँ
और UPPSC में देखिए एज का या टाइम का बहुत ज़्यादा ऐसा कुछ लिमिट नहीं है, जैसे कि 32 इयर्स यूपीएससी में है, तो diversity in terms of age doesn't matter.
तो रहे ही। हम्म,
आपके जो मोटिवेशंस हैं, आप जो करना चाहते हैं, आपके जो एम हैं और आप उसके लिए कैसे परस्यू करते हैं वो मैटर करता है, भले ही वो 25 के लिए अपीयरिंग हो या फिर जो ऑलरेडी, यस, तो that matters.
नेक्स्ट ईयर आप। तो मैम एंड में कोई जो आपका एक्सपीरियंस रहा है, जो स्ट्रगल रहा है, अगर उसको एक लाइन में निचोड़ के देना हो, एक एक लाइन, कोई एक पर्टिकुलर एडवाइस, चाहे वो एकेडमिक हो या नॉन एकेडमिक हो, कुछ भी हो सकती है, कोई एक लाइन में, सिंगल लाइन में अगर आपको मैं समराइज करने को बोलूं हमारे स्टूडेंट्स के लिए, तो क्या रहेगी?
मैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से तो मैं अगर अपनी अगर जर्नी को देखती हूँ तो मैं ये देखती हूँ कि थ्रू आउट, जैसे कि मैंने 2016 में मैंने अपना ग्रेजुएशन किया था, उसके बाद 2017 से मैंने ये प्रिपरेशन स्टार्ट की और 22 में मेरा ये UPPSC में सिलेक्शन हुआ। तो throughout this journey of 5 years of my preparation, मैं एक चीज़ जो अब आके मुझे, जो मेरे फ्रेंड्स भी मुझे बोलते हैं कि you were very much disciplined, तो वो एक चीज़ है जो मुझे लगता है कि वो मेरे अंदर थी, कंसिस्टेंसी, वो जो एक परसिस्टेंस होता है ना, वो बहुत ज़रूरी होता है आपकी लाइफ में।
सही।
अप्स एंड डाउन्स आते रहते हैं, कभी आपका प्रीलिम्स नहीं निकलेगा, कभी आपका मेंस नहीं निकलेगा, लेकिन वो, वो जो एक, एक वो जो फीलिंग होती है कि कल प्रीलिम्स का रिजल्ट आया था आपका नहीं हुआ, and then the next day you started the same journey again and with the same schedule, वो, वो ही, वो ही सेम एनर्जी के साथ। तो मुझे लगता है कि that matters a lot and that helps a lot at the end of the day.
तो साथियों डिसिप्लिन बहुत ज़रूरी है और डिसिप्लिन के आधार पे जो है, जो स्टूडियो में हमारे शुभम सर बैठे हैं वो बोल रहे हैं कि टाइम एक्सीड कर दिए हो, डिसिप्लिन फॉलो करो। तो डिसिप्लिन हम लोग भी फॉलो करते हैं। और जो आपके नॉन एकेडमिक डाउट्स काफ़ी सारे लोगों ने स्ट्रेस पे पूछा, मोटिवेशन पे पूछा, इस पे हम लोग जो है एक अलग से सेशन ले लेंगे, अगर पॉसिबल होगा आपकी क्लास की शेड्यूल के साथ ही ले लेंगे या फिर जैसे आज हमने लिया हुआ है इस तरीके से ले लेंगे। तो आप जितने भी स्टूडेंट्स ने, एस्पिरेंट्स ने हम सभी को ज्वाइन किया, I just hope आपको ये सेशन अच्छा लगा हो, आपको इस सेशन से लर्निंग्स मिली हो और ये जो है आपको एग्जामिनेशन क्वालिफाई करने में बहुत बहुत हेल्प करेगा। आप सभी लोगों को टाइम निकालने के लिए और हमारे साथ जुड़ने के लिए, मैम के साथ जुड़ने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। अपना ध्यान रखिए और जम के पढ़ाई कीजिए और जो भी आपकी क्यूरीज है, डाउट्स आते हैं, आप मेंटर्स को बता सकते हैं, वो लोग हमें ट्रांसफ़र कर देंगे और उसके ऊपर जैसा भी रहेगा, जो भी रहेगा, हम लोग आपसे फिर मिलेंगे। Thank you.